हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी मिड मिड टेस्ट सीरीज का पेपर नंबर एट का सॉल्यूशन। इसके अंदर देखते हैं सबसे पहले हमारा पैराग्राफ नंबर वन, देखते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए, पाँच चाबियों का एक गुच्छा इस प्रकार से बनाया जाता है कि इसमें कुछ मास्टर चाबियाँ एवं कुछ गलत चाबियाँ हैं। मीन्स आपके सामने आ, क्या है, आ, कुछ चाबियाँ हैं, ठीक है, जिससे लॉक खुलता है, ठीक है, उसमें से कुछ राइट है और कुछ आपके पास में गलत है। मतलब कुछ ऐसी है जिनसे लॉक खुलेगा और कुछ ऐसी है जिनसे लॉक नहीं खुलेगा, ठीक है। आगे देखिए, इस गुच्छे की सहायता से यादृच्छिक चाबियाँ प्रतिस्थापित करते हुए एक दरवाजे को खोलने की कोशिश की जाती है, ठीक है। इन चाबियों से किसी कोई एक दरवाजा है, ठीक है, उसको खोलने की कोशिश की जा रही है। माना ए आई वह घटना है जिसमें गुच्छा आई मास्टर चाबी वाला रखता है तथा P A I is directly proportional to I. ये सारी चीजें आपको दी गई है। तो चलिए देखते हैं इस इंफॉर्मेशन के करस्पॉन्डिंग सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। अच्छा, सबसे पहले तो पाँच चाबियाँ दे रखी है आपको। Five keys are made which might contain some master key and some false key. Means कुछ से खुल रहा है कुछ से नहीं। A door is tried to open with it randomly with replacement. Let A I be the event that uh, bunch has I master key and P A I will be directly proportional to I. तो देखिए, सबसे पहले तो आ, ये जो है अपने पास में क्योंकि पाँच है तो इस तरीके से आ, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं, P of A I will be equal to K time of I, ठीक है। और टोटल पाँच चाबियाँ हैं, तो इसके करस्पॉन्डिंग देखिए अपन क्या कर सकते हैं, इस टाइप की पाँच प्रोबेबिलिटीज बना सकते हैं। Probability of A one, probability of A two और probability of A three plus probability of A four and plus probability of A five, ठीक है। और ये अपने को सबको पता है कि सभी प्रोबेबिलिटीज का जो सम होता है वो कितना होता है, हमेशा वन होता है। तो यहां से अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए वन की बात करें तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए वन कितना आ जाएगा, के, ये कितना आ जाएगा ए टू, यहां पर आई की वैल्यू टू पुट कर दो, सो that is to के, ऐसे ये आ जाएगा थ्री के, ये आ जाएगा हमारे सामने फोर के और ये आ जाएगा हमारे सामने फाइव के, ठीक है। और that will be equal to one, ये अपने को दे रखा है कितना है, वन है, ठीक है। तो यहां से देखिए के की वैल्यू आ जाएगी, K will be equal to one by fifteen. K की वैल्यू आ गई, that means यहां से अपन कोई भी वैल्यूज निकाल सकते हैं क्योंकि के की वैल्यू है अब अपने पास में। फॉर एग्जांपल अपने को प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री चाहिए, सो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री कितनी हो जाएगी बच्चों, यहाँ वन बाई फिफ्टीन पुट कर दीजिए, आई की value three, so there will be three by fifteen. ऐसे ही आप बाकी भी जितनी भी है वो सारी की सारी चीजें भी यहाँ से क्या कर सकते हो बच्चों, कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री ये है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए फोर की अगर बात करें so probability of A four कितना आ जाएगा हमारे पास में, probability of A four will be equal to four by fifteen.
ठीक है, तो चलिए अपन बात करते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं। देखिए जो पहला क्वेश्चन है हमारा, उसके अंदर क्या करना है। If B be the event that once have more than two master key but less than five master key, then probability of B कितना होगा। देखो दो से ज्यादा है मास्टर की मीन्स, अ, सही चाबियां है वो आपकी दो से ज्यादा है और पांच से कम है। इसका मतलब क्या हुआ कि या तो तीन होगी और या आपके पास में कितनी होगी, चार होगी। That means यहां पर आपसे पूछा है probability of A three plus probability of A four, ठीक है ना, इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है ना, ये आपको कैलकुलेट करना है। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री अपने निकाला अभी अभी, थ्री बाई कितना होगा फिफ्टीन, और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए फोर कितना होगा, that is four by fifteen. So कितना आ जाएगा हमारे पास टोटल सेवन बाई फिफ्टीन, और यही हो जाएगा हमारा आंसर। और सेवन बाई फिफ्टीन हमारा कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन, जो कि हमारा सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर वन के अंदर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू में हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर टू में देखो करने के लिए आपको सबसे पहले तो आ, इसमें करना क्या है, क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में आपको दे रखा है C be the an event that door open for second time in fourth attempt, then probability of C by B is. ठीक है, देखिए क्या दे रखा है, यदि घटना सी इस प्रकार है कि चौथे प्रयास में दूसरी बार में दरवाजा खुला जाता है तो probability of C by B का मान किसके बराबर होगा। अच्छा, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी क्या है, जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया था वो है आपके पास में प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। इसका क्या मतलब है, देखो आप जब अटेम्प्ट कर रहे हो उसके अंदर, तो अटेम्प्ट कर रहे हो तो जब आप चौथा अटेम्प्ट कर रहे हो, ठीक है, जैसे आपने पहली बार में लॉक खोला, दूसरी बार में खोला, तीसरी बार में खोला, और मतलब चार चाबियों से आपने ट्राई किया उसको, है ना, पहले फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ से। तो उसमें जब चौथी बार आप उसको लॉक को खोल रहे हो तो दूसरी बार खुल जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले भी वो एक बार खुला है कहीं पर, चाहे वो पहली बार में खुला होगा, दूसरी में या तीसरी बार में, ठीक है, तीन में से एक अटेम्प्ट में खुला था और दो में नहीं खुला था, क्योंकि चौथे अटेम्प्ट में वो कितनी कौन सी बार खोल रहा है, दूसरी बार ओपन हो रहा है लॉक, है ना, दूसरी बार खुल रहा है। इसका क्या मतलब हुआ, सबसे पहले तो अगर इसमें कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का अपन फॉर्मूला लगाएं तो ये आ जाएगा हमारे पास में probability of C intersection B divide by probability of B. ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी अपन पिछले क्वेश्चन में निकाल चुके हैं सेवन बाई फिफ्टीन। अब बात करते हैं, देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अगले पेज पे चल लेते हैं। Probability of C intersection B का क्या मतलब हुआ, तो बी क्या प्रोबेबिलिटी थी, या तो आपके पास में ए थ्री वाला उसमें पॉसिबिलिटी था कि दो से ज्यादा और पांच से कम, या ए फोर का था। That means यहां पर भी आपके सामने दो केस बन जाएंगे। That is probability of आप सी तो रहेगा ही और बी की जगह पर क्या करोगे, या तो ए थ्री करोगे वहां पर और plus probability of C intersection A four, क्योंकि बी के दो चांसेस थे, या तो तीन हो सकते थे वहां पे और या चार मास्टर कीज हो सकती थी। क्लियर है, divide by probability of B.
अच्छा, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी अपन निकाल चुके हैं, अब निकालते हैं देखो probability of C intersection A three. तो सबसे पहले इसकी प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री निकाल, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री क्या थी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए थ्री थी हमारे पास थ्री बाई फिफ्टीन, ठीक है, ये कैलकुलेट कर रहे हैं अपन, है ना, ऐसे ही फिर आगे वाला कैलकुलेट करेंगे। अब बात करते हैं इसका सी के साथ में इंटरसेक्शन क्या होगा। तो सी में क्या है था, आपने आपको सी के लिए क्या दे रखा था, अभी देखिए क्वेश्चन के अंदर अगर अपन बात करें, यदि सी, यदि घटना सी इस प्रकार है कि चौथे प्रयास में दूसरी बार दरवाजा खुल जाता है, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि पहले जो तीन अटेम्प्ट है पहले तो उसमें से किसी एक में खुलेगा और दो में नहीं खुलेगा, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ कि तीन में से कोई सी एक में खुल सकता है, तो तीन में से एक को सेलेक्ट कर लेते हैं, पहला दूसरा या तीसरे में से जो भी होगा वो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। अब जब भी वो खुलेगा आपके सामने, ठीक है, क्योंकि अपन किसके साथ में निकाल रहे हैं, ए थ्री के साथ में निकाल रहे हैं, तो ए थ्री के अंदर कितनी आपके पास में मास्टर कीज है, थ्री, तीन मास्टर की है, ठीक है। तो जिस जो आपके पास में सही वाला होगा उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, थ्री बाई फाइव, क्योंकि वहां पर आपके पास में कितनी मास्टर कीज है, थ्री मास्टर कीज है। और ये तो होगी सही होने की प्रोबेबिलिटी है ना, इसमें जिसमें आपके पास में एक बार जिसमें खुलेगा उसमें प्रोबेबिलिटी, और जिसमें नहीं खुलेगा उसके अंदर, क्योंकि इसमें कितनी आपके पास में है, दो ऐसी फॉल्स कीज बन जाएगी, और वो कितने अटेम्प्ट होंगे, वो दो होंगे फॉल्स वाले, पहले तीन में से एक सही वाला होगा और बाकी दो आपके पास में फॉल्स वाले होंगे, तो उसका स्क्वायर, ठीक है। ये तो हो गए पहले तीन अटेम्प्ट। अब आपको कहां तक जाना था, फोर्थ अटेम्प्ट तक, और चौथे अटेम्प्ट में दूसरी बार खुलता है, मींस उसके अंदर भी ओपन होने की प्रोबेबिलिटी, तो वो आपके पास में कितनी हो जाएगी बच्चों, थ्री बाई फाइव। तो ये हो जाएगा आपके सामने पहला part, probability of C intersection A three. ऐसे ही आप निकाल लीजिए बच्चों probability of C intersection A four, देखो वो कितना आएगा उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले तो वही प्रोबेबिलिटी ऑफ ए फोर कितनी है अपने पास में, that is four by fifteen, ठीक है। इसके अंदर भी वही पहले तीन अटेम्प्ट में से पहले कौन से अटेम्प्ट में आपके पास में सही आएगी उसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सो थ्री सी वन, तीन में से एक को सिलेक्ट कर लिया। इस बार क्योंकि ए फोर के साथ में इंटरसेक्शन निकाल रहे हैं तो यहाँ पर कितनी सही मास्टर कीज कितनी यहाँ पर फोर है, तो जो सही की जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी हो जाएगी आपके पास में फोर बाई फाइव, क्योंकि टोटल कितनी है पांच। अब इसके अंदर गलत की कितनी हो जाएगी जिसमें नहीं खुलेगा, मींस फॉल्स की कितनी हो जाएगी, सो फोर बाई फाइव, चार सही है तो एक ही गलत होगी, so that is one by five. और पहले तीन में से एक सही और दो गलत अटेम्प्ट है ना, एक में खुल जाता है दो में नहीं खुलता है, और अगेन आपके फोर्थ अटेम्प्ट में खुल जाता है तो फोर्थ के लिए फिर आएगा आपके पास में फोर बाई फाइव। तो ये हो जाएगी आपके सामने प्रोबेबिलिटीज, और divide by seven by fifteen, probability of B कितनी है आपके पास में सेवन बाई फिफ्टीन, ये कट जाएगा, ठीक है। और इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, इसको कैलकुलेट करेंगे तो देखो कितना आएगा, three into three into three into three, that is eighty one into four, ठीक है ना, प्लस यहाँ पर देखो तीन कितनी बार आ रहा है, तीन सिर्फ एक ही बार आ रहा है यहाँ पर, तो थ्री, ठीक है ना। चार कितनी बार आ रहा है, four, four and four, so there will be sixty four, सिक्सटी फोर और डिवाइड बाई सेवन इंटू, देखो फाइव कितनी बार आ रहा है, एक दो तीन चार बार यहाँ पे आ रहा है, चार बार ही वहां पर, सो सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आपके सामने ये जो पहला ऑप्शन है आपका, ये बिल्कुल सही आंसर आएगा, five one six divide by four three seven five. Clear है? तो ये था आपका पहला पैसेज इस पेपर का। चलिए आगे बात करते हैं पैसेज नंबर टू के बारे में, देखते हैं कि इस पैसेज में हमें क्या करना है। पैसेज नंबर टू में क्या है देखो, वैसे तो देखो आपको ऊपर ये दे रखा है कि अगर कोई ऐसा एक्सपेंशन हो, ठीक है, तो आपको इस तरीके से करना है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर ये भी दिया गया है कि अगर x equal to one by two जब अपन पुट करते हैं तो आ, किसी भी बाइनोमियल एक्सपेंशन के अंदर दोनों साइड में पुट करना होता है, ठीक है। तो ये जो एक्सपेंशन दे रखा है आपको वन प्लस एक्स की पावर सिक्स एम बराबर आर इक्वल टू वन से six m, six m C r into x to the power r, ठीक है। वैसे भी अपने को पता है कि इसका जो बाइनोमियल एक्सपेंशन होगा वन प्लस एक्स की पावर सिक्स एम का, वो इस टाइप का होगा, ठीक है। अब इसी की हेल्प से अगर आपको ये नहीं भी दिया गया हुआ होता तो भी अपन यही यूज करते और अपन बात करते थे कि पहला जो क्वेश्चन है उसके अंदर आपको इस सीरीज का सम निकालना है। तो सबसे पहले तो अपन देखते हैं कि ये सीरीज क्या होगी, ठीक है ना, इसको लिखते हैं। देखो तो सबसे पहले यहाँ पर जीरो जब पुट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका सिक्स एम सी जीरो, ठीक है। फिर आएगा आपके पास में वन पुट करोगे तो minus six M C two, फिर इसके अंदर टू पुट करेंगे तो प्लस आएगा, that is six M C four. ऐसे चलता रहेगा ये कब तक, लास्ट तक। लास्ट में जब थ्री एम पुट करोगे तो माइनस वन की power three m into six m into C three m put करोगे तो यहां पर भी कितना आ जाएगा, सिक्स एम, ठीक है। तो ये बाइनोमियल एक्सपेंशन हमारे पास में बन जाएगा। अब ये बाइनोमियल एक्सपेंशन कब बनता है हमारे पास में, ठीक है ना, six m C zero, six m C two, six m C four, ऐसा बाइनोमियल एक्सपेंशन कब बनेगा? तो ये जो अभी अभी अपन देख रहे थे ना, वन प्लस एक्स की पावर सिक्स एम का जो एक्सपेंशन, ठीक है ना, ये क्या होता है, इसको ओपन करोगे तो six m C zero plus six m C one into x and so on, इस तरीके से लास्ट तक चलता रहता है। तो इसके अंदर देखो ई वन वाली जो टर्म है ना, जो टू वाली जो टर्म है वो नेगेटिव चाहिए और फोर वाली टर्म पॉजिटिव चाहिए। तो ऐसा कब होता है, याद कीजिए अपने पढ़ा था जब बाइनोमियल पढ़ा था, ऐसा तब आता है जब आप इसके अंदर आयोटा पुट करते हैं। तो इसमें आयोटा पुट कर दीजिए तो ये बनेगा वन प्लस आयोटा की पावर सिक्स एम बराबर, ठीक है, इधर से आएगा सिक्स एम सी जीरो, यहां पर बनेगा plus six m C one iota, ऐसी अगली टर्म आएगी इसके अंदर minus six m C two, फिर ऐसा आगे चलता रहेगा आपके पास में। तो ये है वन प्लस आयोटा की पावर सिक्स एम। अब देखो क्योंकि अपने को जीरो टू फोर वाली चाहती है टर्म्स चाहिए, तो आप इसमें एक काम और कर सकते हैं, और चाहो तो सीधा भी आप कंपैरिजन कर सकते हो, ठीक है ना। इसके अंदर आयोटा का कोएफिशिएंट का कंपेयर कर लीजिए और साथ में कांस्टेंट टर्म का कंपैरिजन कर लीजिए इसको ओपन करके, तो यहां से भी आपको आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। दूसरा वाला लिखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। कैसे देखो, इसको मैंने क्या किया, वन प्लस आयोटा का स्क्वायर निकाला यहां से, तो वन प्लस आयोटा का स्क्वायर हो जाएगा आपके पास में टू आयोटा और इसमें से पावर टू बाहर अंदर ले लोगे तो बाहर बच जाएगी आपके पास में थ्री एम, ठीक है। इसको फिर कैलकुलेट करेंगे अगर अपन तो ये आएगा देखो टू की power three m into iota की पावर थ्री एम, ठीक है, तो आयोटा क्यूब इंटू एम ऐसा कर लिया, ठीक है, क्योंकि ये तो बचेगा ही बचेगा हमेशा। फिर इसके अंदर अपन आगे चले, ठीक है, तो टू की पावर थ्री एम तो रहेगा ही, ठीक है, और यहां पर आ जाएगा आपके पास में माइनस आयोटा की पावर एम, ठीक है। अब देखो जब अपन इसमें कंपैरिजन करेंगे तो इसके अंदर आयोटा रह भी सकता है और नहीं भी, दोनों पॉसिबिलिटीज है आपके पास में, एम इवन होगा या ऑड होगा उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। और इवन और ऑड के अंदर जब आप वैल्यूज लेंगे तो उसके करस्पॉन्डिंग आपका आंसर आएगा। देखो अगर अपन क्वेश्चन में बात करें तो ये दे रखा है कि हमेशा टू की पावर थ्री एम के बराबर है, तो हमेशा तो इसके बराबर नहीं होगा, क्योंकि ये जो लेफ्ट हैंड साइड है ये इस पूरे एक्सप्रेशन के बराबर है। उधर दो टाइप की टर्म है आपके पास में, एक तो six m C zero minus six m C two इस टाइप की जो अपने को चाहिए, ठीक है, और एक आयोटा की कोएफिशिएंट वाली टर्म और है इधर six m C one and so on, इस टाइप की एक टर्म आपके पास में और है minus six m C three plus and so on, इस टाइप की टर्म, और दो टाइप की टर्म है, तो इसके बराबर हमेशा तो नहीं होगा, ठीक है, हाँ किसी स्पेशल केस में होगा, ठीक है, बट हमेशा इसके बराबर नहीं होगा। अच्छा सेकंड केस है zero if m is odd. देखो अगर m odd हुआ तो क्या हुआ, देखो अगर m odd हुआ तो इधर आयोटा बचेगा, ठीक है ना, लेफ्ट हैंड साइड में अगर m odd हुआ जैसे वन थ्री फाइव हर केस में आयोटा बचेगा, तो उधर आयोटा का जो कोएफिशिएंट है वो तो इसके बराबर होगा, लेकिन अपने को तो आयोटा का कोएफिशिएंट नहीं चाहिए, अपने को तो ये टर्म चाहिए जिसमें आयोटा नहीं है। तो इधर आयोटा का कोएफिशिएंट है, अगर m odd होगा तो आयोटा का कोएफिशिएंट बचेगा, दैट मींस ये वाली जो टर्म होगी उधर जो है वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये बिल्कुल सही है आपके पास में सेकंड ऑप्शन, ये जीरो होगा अगर m आपके पास में विषम है तो। फिर ऐसे आप आगे चेक कर सकते हो, इवन के केस में ये कह रहा है कि माइनस टू की पावर थ्री एम होगा, ठीक है, तो इवन के केस में देखो आयोटा तो हट जाएगा, ठीक है, बिल्कुल हटेगा, लेकिन देखो ये दो चार छह आपके सामने इस टाइप से जब आप इसमें वैल्यूज पुट करोगे तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में, माइनस साइन तो पहले हट जाएगा, तो दो के केस में तो कितना आएगा आयोटा स्क्वायर, और चार के केस में कैसा आएगा आयोटा की पावर फोर, तो दोनों तरीके से रहेगा, हमेशा ये नहीं होगा, माइनस टू की पावर थ्री एम भी आ सकता है और प्लस टू की पावर थ्री एम भी आ सकता है, इसलिए ये गलत है। तो सिर्फ आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा बच्चों, सही होगा। क्लियर है? चलिए फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is question number four. Question number four भी देखो इसी तरीके का है जैसा जैसा अभी हम लोगों ने किया है, ठीक है। इसके अंदर अगर अपन बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें कौन सी टर्म निकालनी है आपको, इसमें दूसरी वाली टाइप की जो टर्म है वो निकालनी है, जो ऑड वाली जो थी वो वाली टर्म कैलकुलेट करनी है। पहले इसको लिख लेते हैं। देखो कितना आएगा, अगर इसमें आर की वैल्यू वन पुट करेंगे अपन तो अपने को मिलेगा देखो सिक्स एम सी वन, और यहाँ वन पुट करेंगे तो ये तो हट जाएगा। फिर आगे चलते हैं, टू पुट करेंगे सो ये बनेगा आपके पास में देखो टू पुट करेंगे तो यहाँ से माइनस साइन आएगा सिक्स एम सी थ्री और two minus one one, so that is minus three, minus sign को अपन ने पहले लिख दिया है। फिर इसमें टू पुट करेंगे तो टू पुट करेंगे तो टू इंटू टू, अच्छा वन पुट कर दिया, टू पुट कर थ्री पुट करेंगे तो six minus one five, so that is six M C five, और थ्री पुट करेंगे थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, सो that is three का स्क्वायर एंड सो ऑन। इस टाइप से आपके पास में चलना है, ठीक है। तो आपको ये एक्सप्रेशन लेके आना है, देखो ये एक्सप्रेशन कैसे आएगा, ठीक है। तो लिखते हैं देखो फिर से वापस वन प्लस एक्स की पावर सिक्स एम का एक्सपेंशन क्या आएगा, six M C zero plus six M C one x plus six M C two into x square plus six M C three into x cube and so on. तीन टर्म लिख लेते हैं, चार टर्म, ताकि अपने को दो टर्म मिल जाए और अपने को थोड़ा आइडिया लगे कि करना क्या है। देखो फिर से अपने को क्या करना है, यहाँ पर, यहाँ पर अपने को ऑड वाली टर्म चाहिए सिर्फ, है ना, वन थ्री वाली, ठीक है। तो इसके अंदर अपन क्या करेंगे, इसके अंदर अपन दो चीजें पुट करेंगे। एक बार तो x की जगह पुट करेंगे अपन रूट थ्री आयोटा। अच्छा रूट थ्री पुट क्यों कर रहे हैं, सबसे पहले तो इस बात को समझिए, क्योंकि अगर आप रूट थ्री पुट नहीं करेंगे, ठीक है, तो यहां पर देखो जो है आपके पास में सिक्स, यहां पर कितना आएगा, रूट थ्री आएगा, और यहां पर आपको क्वेश्चन में कितना चाहिए, क्वेश्चन में आपको थ्री चाहिए, ठीक है। लेकिन जो सी वन है उसके अंदर तो आपके पास में कुछ भी नहीं है, ठीक है ना, यहां पर तो कम से कम रूट थ्री आ तो रहा है, या तो कुछ नहीं है, ठीक है। अच्छा इससे के बजाय ज्यादा बेटर क्लियर होगा, यहां पर जब पुट करोगे तो कितना आएगा, थ्री रूट थ्री, और इसके साथ में कोई एक थ्री है अपने के पास में, लेकिन आप सोचेंगे रूट थ्री भी आ गया, तो रूट थ्री तो यहां पर भी आया था ना, रूट थ्री तो यहां पर भी आया था, रूट थ्री यहां पर भी आ रहा है, तो उससे अपने को कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें एक बार पुट करते हैं पर रूट थ्री आयोटा, तो ये बनेगा वन प्लस आयोटा रूट थ्री की पावर सिक्स एम, तो कितना आएगा देखो सिक्स एम सी जीरो, यहां पर कितना आ जाएगा six M C one into root three. फिर अगली टर्म के बात बारे में बात करते हैं, six M C two into root three, अच्छा रूट थ्री आयोटा है ना, रूट थ्री आयोटा, क्योंकि अपने को ऑल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव भी करना है तो यहाँ पर आयोटा भी रहेगा। सो रूट थ्री आयोटा का square plus six M C three into root three iota का होल क्यूब, ठीक है ना, ऐसे चलता रहेगा। अच्छा क्योंकि अपने को इस बार क्या करना है, पिछली बार तो अपने स्क्वायर करके उसको आसानी से सोल्व कर लिया था, बट इस बार नहीं होगा, ठीक है। तो जनरल तरीका ये रहेगा, फिर आपको इसको इसमें एक बार one minus iota root three भी पुट करना है, ठीक है ना। One minus iota root three put करोगे तो क्या रहेगा, ये तो पॉजिटिव ही रहेगा, बट ये टर्म नेगेटिव में आ जाएगी, C one root three iota.
फिर ये वापस पॉजिटिव में ही रहेगी, रूट थ्री आयोटा स्क्वायर, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ये फिर नेगेटिव आएगी आपके पास six M C three into root three iota का होल स्क्वायर, आप होल क्यूब। आपको सबको पता होगा ऑल्टरनेट टर्म्स क्या हो जाती है, माइनस साइन पुट करने से पॉजिटिव नेगेटिव बन जाती है, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, इसमें से इसको घटा देते हैं, ठीक है ना। इसमें से इसको घटाएंगे तो क्या होगा, ये तो कट जाएगी और ये बच जाएगी, और यही चाहिए अपने को। इसमें फिर ये देखो ये कट जाएगी और ये अपने को चाहिए, और यही टर्म देखिए हमारे पास में यहाँ पर है six M C one, six M C three, six M C five, ठीक है। तो यही टर्म आपको चाहिए, ये बच गई है यहाँ पर, लेकिन ये कब बच, कितनी बार बचेगी, टू टाइम, ठीक है। इसमें एक रूट थ्री आयोटा भी रहेगा उधर, ठीक है, अपने आपके पास में वहां पर नहीं है, ध्यान रखिएगा उस बात को। तो अपने एक काम करते हैं, इसमें से कॉमन ले लेते हैं इस टर्म को, किसको, सिक्स एम सी वन, ठीक है, ये तो आगे रहेगा, रूट थ्री आयोटा को कॉमन ले लेते हैं, ठीक है ना, रूट थ्री आयोटा को कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, टू को भी कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर कितना बचेगा देखो, यहां पर आएगा सिक्स एम सी वन, ठीक है। इसके बाद में देखो यहां पर कितना आएगा, रूट थ्री आयोटा का कॉमन लिया है आपने, तो पीछे अभी भी कितना बचा हुआ है बच्चों आपके पास में, रूट थ्री आयोटा स्क्वायर बचा हुआ है, ठीक है ना। अच्छा, रूट थ्री आयोटा स्क्वायर कितना होता है अपने पास में, माइनस वन, ठीक है, और रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री, तो ये हो जाएगा minus six M C three into minus तो किसकी वजह से आया, आयोटा स्क्वायर की वजह से सिक्स एम थ्री, और रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री। ये तो टर्म थी अपने पास six M C three into three. ऐसे ही अगली वाली जो टर्म आएगी वो पॉजिटिव में आएगी, क्योंकि वहां पर आयोटा की पावर फोर बचेगा, so six M C five into three का स्क्वायर। इस तरीके से आपके पास में ये पूरी की पूरी टर्म आ जाएगी, ठीक है। और लेफ्ट हैंड साइड में क्या बचेगा आपके पास में, इसका और इसका सब्ट्रैक्शन। तो यहां तक आप इसको देख लीजिए, ठीक है, मैं इसको मिटा देता हूं, ठीक है। फिर अपन देखते हैं कि इसका और इसका जो सब्ट्रैक्शन आएगा वो कितना आएगा, ठीक है ना, उसके बारे में बात करते हैं। देखो देखो यहां पर क्या है अपने पास में, वन प्लस आयोटा रूट थ्री, ठीक है, वन प्लस आयोटा रूट थ्री या रूट थ्री आयोटा की पावर सिक्स एम, और साथ में कितना है, minus one minus iota root three की पावर सिक्स एम, ठीक है। इसको सोल्व करते हैं, ये इसके बराबर है ना, ये इसके बराबर है क्योंकि इसको सब्ट्रैक्ट करके ही अपन यहां तक पहुंचे हैं। अब देखो इसको में से इसको सब्ट्रैक्ट करने से क्या बचेगा, ठीक है, इसको कंपेयर करके उसकी वैल्यू क्या आ रही है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसको कन्वर्ट कर देते हैं अपन पोलर फॉर्मेट में। So root three plus one that is two, so two की पावर सिक्स एम, ठीक है ना, ये तो इसका क्या हो जाएगा आर्ग्यूमेंट, और root three upon one, so tan alpha बराबर कितना हो गया root three, so root three कितना होता है पाई पाई, three, tan theta pi pi कितना होता है, pi pi three. So e to the power iota कितना होता है, <coughs> फॉर्मूला क्या होता है अपने पास, mod z into e to the power iota theta. तो थीटा कितना है अपने पास में, pi pi six, so pi pi six into six m, ठीक है, ये तो यहाँ पे आ जाएगा। फिर ये सेम टू की पावर सिक्स एम वहां पे आएगा और बीच में माइनस साइन, यहाँ पर ये कौन से क्वाड्रेंट, ये फर्स्ट और ये फोर्थ, तो इसमें माइनस में आ जाएगी यही चीज। So e to the power minus iota pi upon six m, ऐसा हो जाएगा। अब देखो इसको ओपन कर देते हैं, टू की पावर सिक्स एम, ठीक है, सिक्स से सिक्स कट जाएगा, अच्छा पाई पाई थ्री आएगा, ठीक है ना, पाई पाई थ्री आएगा, सिक्स एम है तो टू टाइम कट जाएगा, तो कितना आएगा देखो, cos two pi, cos two pi plus iota sine two pi plus iota sine two pi m, m भी रहेगा एक साथ में, फिर minus cos two pi minus iota, अच्छा ये माइनस आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, plus iota sine two pi m, ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो देखो ये तो कट गया टू पाई एम से टू पाई एम। अच्छा एम आपके पास में कैसा है, एम इंटीजर है क्योंकि एम की जो वैल्यूज अपन पुट कर रहे हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है, इस टाइप से, तो ये हमेशा आपके पास में कैसा रहेगा, इंटीजर, और अगर इंटीजर है तो साइन टू पाई आपके पास में कितना हो जाएगा, जीरो, तो ये टर्म भी जीरो, ये भी जीरो, तो ये किसके बराबर आ गया, जीरो के बराबर आ गया। इसका मतलब ये होगा इसका और इसका प्रोडक्ट दोनों का क्या है, जीरो। अब ये तो जीरो हो नहीं सकता, two root three iota, that means ये वाली जो टर्म जो आपसे पूछी गई थी क्वेश्चन के अंदर, उसका आंसर कितना आने वाला है आपका, जीरो, ठीक है ना। ये एम पे डिपेंड बिल्कुल नहीं करेगा आपके सामने, ठीक है। हाँ <coughs> अब बात कर लेते हैं अपन लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। नेक्स्ट बात करते हैं देखो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है ना। यहाँ से हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस स्टार्ट हो जाते हैं, दोनों पैसेज कंप्लीट हो जाते हैं। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन के बारे में, देखो कितना है, क्या है ये, number of ways in which 32 identical blankets, uh, blankets can be distributed among four persons so that each of them get number of blanket which are divisible by 2 but not 4, ठीक है ना। तो चार पर्सन में डिवाइड करना है, दो से डिविजिबल होना चाहिए बट चार से नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप उसको डिवाइड करोगे, ठीक है ना, तो वो उसमें रिमाइंडर आपके पास में कितना आना चाहिए, टू आना चाहिए, ठीक है ना। उसमें जब डिवाइड करोगे थर्टी टू को तो रिमाइंडर आपके पास में कितना आना चाहिए, टू आना चाहिए, इस टाइप का होना चाहिए, ठीक है ना। K one K two K three कुछ भी हो आपके पास में, तो इसमें क्या आएगा, टू आएगा, सिक्स आएगा, लेकिन फोर नहीं आएगा ना, टू सिक्स टेन और इस तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन आपके पास पॉसिबल है। चार लोगों में बांटना है तो ऐसी चार चीजें ले लीजिए, four K two plus two, ऐसे four K three plus two, ऐसे ही एक बार और ले लीजिए, four K four, four K four plus two, और इनका जो सम है आपके पास में, ठीक है ना, वो कितना होना चाहिए बच्चों, थर्टी टू, ठीक है ना, ये फोर के फोर है ना, इन चारों का सम थर्टी टू है, तो एट सब्ट्रैक्ट कर दीजिए उधर ले जाके, तो कितना बच जाएगा twenty four. So K one plus K two plus K three plus K four कितना होना चाहिए आपके पास में, फोर से डिवाइड कर दीजिए, कितना आ जाएगा सिक्स। अच्छा, अब यहाँ पर K one K two K three K four के आपके नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज देखनी है, ये जीरो भी हो सकता है, वन टू थ्री आगे भी कुछ हो सकते हैं, बस चारों का जो सम है वो कितना होना चाहिए सिक्स। मीन्स आपको इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस निकालने हैं जो होते हैं six four minus one C four minus one, so that is nine C three, ठीक है ना, ten minus one nine C three. तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, और नाइन सी थ्री सही है तो नाइन सी सिक्स भी बच्चों आपका क्या होगा, सही होगा। अगर ये दोनों ऑप्शन सही है तो सेकंड ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि नाइनटीन सी थ्री और नाइन सी थ्री तो बराबर नहीं हो सकते हैं। लेकिन देखो यहाँ पर आपको एक वैल्यू दी गई है, ये जो वैल्यू है ये हो सकता है कि उसके बराबर होगी, ठीक है। तो पहले इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर उस देखते हैं कि उसके बराबर है या नहीं। सो फोर सी वन कितना होगा बच्चों, four plus five, four C two कितना होता है six, plus ten into four C three कितना होता है फोर, और प्लस टेन, तो ये आएगा हमारे पास में सिक्स इंटू फाइव हो गया थर्टी, प्लस फोर्टी सेवेंटी और plus ten eighty, eighty plus four eighty four. तो ये किसके बराबर है बच्चों, एटी फोर के बराबर है, ठीक है। एक बार नाइन सी थ्री की वैल्यू भी चेक करो किसके बराबर है, that is nine into eight into seven divide by six, ठीक है। ये कट जाएगा चार बार और ये कट जाएगा तीन बार, so twelve into seven that is also eighty four. तो ये भी एटी फोर है और इसको कैलकुलेट करने से भी एटी फोर आ रहा है, दैट मीन्स ये भी नाइन सी थ्री के बराबर है, तो ये भी आपके पास में सही आंसर होगा। So first, third and fourth, ये तीनों ऑप्शन आपके क्या है इसके अंदर सही आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू में देखो अपने को क्या करना है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपको एक वर्ड दिया गया है दैट इज इंडियन आइडल, ठीक है। और इससे देखो आपको कुछ क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करने हैं। क्या है देखो, if different words are form using the letter from the word Indian Idol in which A denotes the number of words which contain India but not Indian. Means A क्या है, ऐसा वर्ड जिसमें इंडिया तो आना चाहिए बट इंडियन नहीं आना चाहिए। तो पहले अपने एक काम करते हैं कि ऐसा वर्ड बना लेते हैं जिसमें इंडिया आ रहा है, ठीक है ना। ये इंडिया एक साथ आ रहा है क्योंकि इंडिया कब आएगा, जब ये पांचों के पांचों अल्फाबेट एक साथ आएंगे। और इंडिया के आगे आपके पास में कितना I N D I A, ठीक है, इस, तो इसके अलावा आपके पास में कितना बचा हुआ है पीछे, एन आई डी ओ और एल, तो ये कहीं पर भी आ सकते हैं पांच, तो पांच ये हो गए और एक ये हो गए, एक ये खुद हो गया, तो ये कितना हो जाएगा सिक्स फैक्टोरियल तरीके से आप इसको अरेंज कर सकते हो। अच्छा, क्या इसका अरेंजमेंट होगा? तो इसका नहीं होगा, इसका अरेंजमेंट करोगे तो फिर इंडियन वर्ड बचेगा ही नहीं। आपको इंडियन को तो एज इट इज रखना है, दैट मींस ये पांचों इसी ऑर्डर में और एक साथ आएंगे और ये पांचों आपके आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं, तो ये टोटल वर्ड्स हो जाएंगे आपके पास में सिक्स फैक्टोरियल। लेकिन इन वर्ड्स में देखो बच्चों, ऐसा वर्ड भी आएगा जिसके अंदर इंडियन, जिसमें एन इसके साथ में आ जाएगा, यहां पर ऐसा वर्ड भी आएगा जिसमें, क्योंकि इसका अरेंजमेंट करें तो एन तो यहां पर भी आएगा, तो इंडियन मतलब ये वर्ड भी आएगा, इंडिया वाले के साथ में इंडिया वाले प्लस इंडियन वाले दोनों आएंगे इसके अंदर। लेकिन अपने को वो चाहिए जिसमें इंडिया तो आए बट इंडियन ना आए, ठीक है। तो इसमें से वो वर्ड सेपरेट कर देते हैं जब इंडियन एक साथ में आ रहा है। तो अब कितने हो जाएंगे, तो अब ये पूरा एक ग्रुप बन गया और पीछे चार बच गए, तो चार और एक कितना हो गए पांच, तो ये फाइव फैक्टोरियल तरीके से इसको क्या कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो ये हो जाएगी आपके पास में वैल्यू ऑफ ए। आ गई बात समझ में? अच्छा, इसके आगे दे रखा है B denotes the number word which contain the word Indian but not idol, मतलब ऐसे वर्ड्स जिसमें इंडियन तो आए बट आइडल ना आए। तो इसमें भी ऐसा ही सोचते हैं, सबसे पहले वो वर्ड निकाल लेते हैं जिसके अंदर इंडियन आ रहा है, तो ये तो अभी अभी निकाला अपन ने। ऐसे वर्ड्स जिसमें इंडियन एक साथ आए तो वो कितने होंगे आपके पास में, फाइव फैक्टोरियल, ठीक है। इसमें से अब वो सब्ट्रैक्ट कर देते हैं क्योंकि इसमें तो ऐसे वर्ड्स भी आ जाएंगे जिसमें इंडियन भी आएगा और आइडल भी आएगा, तो इसमें से वो वर्ड सब्ट्रैक्ट कर देते हैं जब आइडल एक साथ में आ रहा है, ठीक है, क्योंकि बट नॉट आइडल, ठीक है ना, इंडियन तो एक साथ आए बट आइडल एक साथ ना आए, तो इंडियन और आइडल, ठीक है ना, ये दो ग्रुप बन गए। तो इसको आप कितने तरीके से सब्ट्रैक्ट कर सकते कर सकते हो, टू फैक्टोरियल तरीके से ये आएगा जब आइडल एक साथ आएगा। तो एक ये पूरा अल्फाबेट हो गया, एक ये आ गया, ऑर्डर अगेन दोनों के अंदर सेम रहेगा। ये ए है और ये बी है, तो अब आप अपने ऑप्शंस चेक कर सकते हो। ए प्लस बी बराबर फाइव फैक्टोरियल कट जाएगा, सो सिक्स माइनस टू बिल्कुल सही है। ए माइनस बी की वैल्यू निकाल लीजिए, इसमें से इसको कम कर दीजिए तो देखो कितना आएगा, ए माइनस बी बराबर six factorial minus two time five factorial, इसमें से इसको घटाओगे सो टू टाइम फाइव फैक्टोरियल और साथ में आ जाएगा प्लस टू, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, यहां से देखो फाइव फैक्टोरियल कॉमन आ जाएगा, so six minus two four into five factorial और प्लस टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके सामने ए माइनस बी। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, ऐसा थर्ड ऑप्शन है जो कि आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो यहां पर आपके क्वेश्चन नंबर टू के अंदर सेकंड और थर्ड ये दोनों ऑप्शंस क्या होंगे बच्चों, करेक्ट होंगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे चल लेते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्या है क्वेश्चन नंबर थ्री, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको कुछ प्रोबेबिलिटीज है वो कैलकुलेट करनी है। सो आइए देखते हैं, इसमें सारे ऑप्शंस चेक करने हैं आपको। देखिए एक बैग है जिसमें चार व्हाइट और दो ब्लैक बॉल है, ठीक है ना। एक बैग है जिसके अंदर चार तो है आपके पास में व्हाइट और दो है black ball. Another bag contain three white and five black ball. जो दूसरा बैग है उसके अंदर तीन व्हाइट और पांच ब्लैक बॉल है, ठीक है। दो बैग है हमारे पास में, इसमें छह बॉल है टोटल, उसके अंदर टोटल आपके पास में आठ बॉल है। क्लियर है? If one ball is drawn from each bag, ठीक है ना, दोनों से एक एक बॉल निकालनी है आपको ना, यहां से भी एक निकालनी है, यहां से भी एक निकालनी है। यहाँ टोटल सिक्स है और यहाँ टोटल कितनी है, आठ है आपके पास, ठीक है। निकालते हैं, चलो क्या करना है, किस तरीके से निकालनी है, तो आपको बताना है कि इसमें से कौन कौन से ऑप्शन सही है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन देखते हैं, the probability that both are white is one by four. अच्छा, दोनों बॉल आपको दोनों निकालनी है, दोनों काम करने ही है, that means multiply करना है। तो यहां से व्हाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी बच्चों, फोर बाई सिक्स, ठीक है ना। चार जो व्हाइट बॉल है उसमें से आए और उस टोटल छह में से एक। इधर है तीन व्हाइट बॉल, ठीक है, क्योंकि व्हाइट बॉल का ही पूछा आपसे पहले, बिल्कुल। सो तीन व्हाइट बॉल और टोटल कितनी है, आठ। तो ये आ जाएगा आपके पास, इससे ये कट जाएगा दो बार, इससे ये कट जाएगा दो बार, तो आंसर आएगा वन बाई फोर, ठीक है। दोनों व्हाइट बॉल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है बच्चों, वन बाई फोर। तो पहला ऑप्शन आपके पास में बिल्कुल सही है। Then second option, the probability that both are the black ball. अब बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करते हैं इसमें, इसमें डायरेक्ट वन में से घटा देते हैं, देखते हैं थ्री बाई फोर आएगा और कहेंगे कि ऑप्शन सही नहीं है। बट ऐसा जरूरी नहीं है कि बच्चों या तो दोनों व्हाइट हो या दोनों ब्लैक हो, ऐसा भी तो हो सकता है एक व्हाइट और एक ब्लैक हो, तो इसको भी आपको निकाल के देखना है ना। हाँ, दो ब्लैक बॉल uh, में से आएगी आपके पास में, अगर एक निकालनी है, so two by six into वहां पर कितनी ब्लैक बॉल्स है, five, so five by eight कितना है, इसको कैलकुलेट कीजिए तीन बार, so five divide by eight into three twenty four. तो ये देखो बिल्कुल सही ऑप्शन है आपके पास में सेकंड भी, probability of both are the black is five by twenty four. अगला क्वेश्चन क्या है, the probability that both are the different in colour. अच्छा, इसमें देखो आपको क्या करना है, एक ब्लैक और एक व्हाइट होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, ठीक है। तो इसमें देखो दो दोनों तरीके से निकलेगी आपके पास में, क्या, पहले तो इसमें से व्हाइट और उसमें से ब्लैक, अब उल्टा भी हो सकता है, इसमें से ब्लैक और उसमें से व्हाइट, ठीक है। तो देखते हैं, देखो इसमें से अगर व्हाइट आती है तो टोटल कितनी है, फोर बाई सिक्स, तो उसमें से कौन सी आनी चाहिए बच्चों, ब्लैक वाली, सो ये आ जाएगी फाइव बाई एट प्लस, हो सकता है इसमें से ब्लैक आ जाए, so two by six into, अब उसमें से व्हाइट आनी चाहिए, so three by eight, so eight into six forty eight आ जाएगा एलसीएम आपके पास।
ऊपर है आपके पास 20 प्लस थ्री और into two six, that will be 26। तो इसको काट दीजिए 2 से, सो 13 डिवाइड बाई 24, ये होगा बच्चों आपका सही आंसर। क्या ये दिया है? बिल्कुल यही दिया है, तो ये ऑप्शन भी आपका सही होगा। लास्ट वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the probability that getting a white ball from first bag gives second bag gives a black ball is two by three. अच्छा देखिए इसको थोड़ा सा ध्यान से कीजिएगा, ठीक है। हाँ देखो दोनों में से आपको उसी तरीके से क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा क्वेश्चन अलग है। The probability that getting a white ball from the first bag, ठीक है, फर्स्ट बैग में से आपको व्हाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, gives second bag gives a black ball, ठीक है ना। ये आपको दिया गया है कि दूसरा वाला जो बैग है, ठीक है, उसमें से आ, क्या आ रही है आपके पास में, ब्लैक बॉल, ठीक है। If the probability that getting a white ball from the first bag, तो देखो पहले में से व्हाइट आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी बच्चों, फोर बाई सिक्स, ठीक है। अच्छा पहले वाले में से व्हाइट है तो दूसरे वाले में से क्या है, दूसरे वाले में से तो ब्लैक ही आ रही है, so that is five by eight. But ऐसा जरूरी नहीं कि आ, दूसरे वाले के अंदर से आपके पास में कौन सी बॉल आए, दूसरे वाले से आपके पास में आ, अच्छा दूसरे वाले में से तो ब्लैक है, लेकिन फर्स्ट बैग में से व्हाइट है ना, तो सेकंड बैग में से भी आपके पास में क्या हो सकती है, व्हाइट बॉल आ सकती है, ठीक है। तो सेकंड नहीं ध्यान से देखो, आपको दो बॉल्स निकालनी है। The probability that getting a white ball from the first bag, पहले में से व्हाइट आने की प्रोबेबिलिटी फोर बाई सिक्स और दूसरे वाले में से ब्लैक आ गई फाइव बाई एट। अब ऐसा भी हो सकता है आपके पास में कि पहले वाले में से आपके पास में कौन सी आ जाए, पहले वाले में से आपके पास में आ, कौन सी बॉल आ जाए, हाँ तो इसमें देखो दूसरे वाले में से आपके पास में ब्लैक बॉल होनी ही चाहिए। तो एक्चुअली ये आपके पास में किसका हो गया, ये आपके पास में बेस थ्योरम का क्वेश्चन हो गया है ना। आ, पहले तो अपन क्या करते हैं, देखो जैसे पहले इसमें से आपके पास में अगर व्हाइट बॉल आई फर्स्ट में से, so four by six into five by eight. अब दूसरे वाले में से तो ब्लैक ही आ रही है, बट पहले वाले में से अगर ब्लैक आ गई तो कितना हो जाएगा, two by six into five by eight, ठीक है। ये तो आपके पास में होगी टोटल प्रोबेबिलिटी, और इसमें से आपको निकालनी कौन सी प्रोबेबिलिटी है कि फर्स्ट में से व्हाइट बॉल ही आनी चाहिए, तो ये वाली प्रोबेबिलिटी आपके पास में क्या हो जाएगी, ऊपर आ जाएगी four by six into five by eight. इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए सिक्स एट सिक्स एट ये कट जाएगा सब, so five into four twenty divide by twenty plus ten that is thirty, तो इससे ये कट जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा टू बाई थ्री, और यही होगा आपका सही आंसर, ठीक है ना। इसके अंदर क्या था ध्यान से देखिए, सबसे पहले तो आपको ये कि सेकंड बैग में से ब्लैक बॉल ही आनी चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि टोटल प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए पहले में से व्हाइट भी आ सकती है और ब्लैक भी आ सकती है। अब आपको निकालनी कौन सी, आपको वो निकालनी है कि पहले में से आपके पास में व्हाइट बॉल आए, तो ये वाली चीज ऊपर आ जाएगी, तो इसको क्या कर दीजिए आप टोटल प्रोबेबिलिटी से डिवाइड कर दीजिए, सिक्स एट कट जाएंगे आपके पास और बाकी कैलकुलेशन करने से टू बाई थ्री आएगा। तो बिल्कुल आपके पास में ये जो फोर्थ ऑप्शन है यहाँ पर, ये भी क्या होगा बच्चों, सही आंसर होगा। क्लियर है।
चलिए आगे चल लेते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर सबसे पहला थ्री की पावर एट्टी वन के अंदर आपको बताना है कि यूनिट प्लेस पे कितना होगा। ये तो देखो बड़ा आसान क्वेश्चन होता है बच्चों, आप सबको आता होगा, ठीक है। टेंथ लेवल तक भी अपन पढ़ते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस, आप उस तरीके से भी कर सकते हैं, आप बाइनोमियल की हेल्प से भी करते कर सकते हैं। बाइनोमियल से हो सकता है आप सब लोग कर लें या टेंथ वाले से कर ले, तो आ, मैं करता हूं इस वाले क्वेश्चन को तो टेंथ वाले तरीके से कर लेते हैं और इसको देखते हैं फिर, क्यों दो इस टाइप का एक क्वेश्चन और भी है उसको बाइनोमियल की हेल्प से देखेंगे। चलिए बाकी आप कर सकते हो दोनों से, चलिए बाइनोमियल से बता देता हूं मैं। आ, तो सबसे पहले तो इसमें से क्या कर लीजिए, थ्री को बाहर ले लीजिए, तो पीछे बच्चे का कितना, थ्री की पावर एटी, थ्री की पावर एटी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, थ्री, थ्री की पावर एटी को अपन लिखेंगे क्या, नाइन की पावर फोर्टी, ठीक है ना, थ्री का स्क्वायर और उसकी पावर कितनी हो जाएगी फोर्टी। फिर वापस लिखा three into ten minus one की पावर फोर्टी, ठीक है। अब इसका आपको यूनिट प्लेस निकालना है, तो देखो जब आप इसमें बाइनोमियल लगाएंगे तो सबसे पहले तो टेन की पावर फोर्टी आएगा। टेन की पावर फोर्टी आने का मतलब उसके अंदर लास्ट में चालीस जीरो है लगातार, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, आपके पास में सारी टर्म के अंदर लास्ट में जीरो आएगा, सिर्फ एक लास्ट टर्म जो होगी जिसमें लास्ट में जीरो नहीं आएगा वो होगी three into forty C forty, और उसके साथ में आएगा आपके पास में टेन की पावर जीरो इंटू माइनस वन की पावर फोर्टी। इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए। इसके अलावा इसके पीछे जितनी भी टर्म्स होगी उनके सबके लास्ट प्लेस में जीरो आएगा, तो यूनिट प्लेस जो आएगा वो सिर्फ इसी से आएगा। So that is three, that is one, that is one, that is one. So answer भी रहेगा बच्चों आपका थ्री। तो थ्री की पावर एट्टी वन के अंदर आपसे पूछा digits in the unit place of three की पावर एट्टी वन will be nine, तो ये गलत हो जाएगा बच्चों। थ्री की पावर एट्टी वन के अंदर जो यूनिट प्लेस होगा आपके सामने वो कितना होगा, थ्री होगा। सो फोर्थ के अंदर जो आपके पास में जो पहला ऑप्शन है आपके पास में, ठीक है, वो क्या हो गया बच्चों, गलत हो गया है, ठीक है। इसके अलावा बाकी जो ऑप्शन है उसके बारे में बात करते हैं। चलो सेकेंड क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है कि i प्लस एफ बराबर अगर ये है, ठीक है, तो आपको बताना है कि i एक इवन इंटीजर होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों ने किए होंगे क्लास में काफी सारे, कैसे करते हैं इन क्वेश्चनों को। रूट एटी टू प्लस नाइन की पावर इलेवन, ठीक है ना, अगले पेज पे चलते हैं। रूट एटी टू प्लस नाइन की पावर इलेवन, ठीक है, इसको जब आप सोल्व करोगे, ठीक है, तो यहां पर क्या आएगा आपके पास में, eleven C zero into root eighty two की पावर इलेवन, ठीक है, और फिर आएगा आपके पास में कितना, नाइन की पावर जीरो, ठीक है। ऐसी अगली टर्म आएगी eleven C one into root eighty two की पावर टेन और साथ में आएगा नाइन की पावर वन, ठीक है ना। ऐसे चलता रहेगा लास्ट तक। ये तो आई प्लस एफ है, ठीक है। ये क्या है आपके पास में, that is I plus F बराबर, ठीक है ना, आई प्लस एफ बराबर ये है आई प्लस एफ बराबर। ऐसे ही अपन क्या करते हैं बच्चों, एफ डैश और निकालते हैं ना। ऐसे क्वेश्चनों में एफ डैश क्या होता है, इसका साइन चेंज करके रूट एटी टू माइनस नाइन की पावर इलेवन कितना आएगा, तो इसको भी ओपन कर दिया तो ये तो सेम रहेगा eleven C zero root eighty two की पावर इलेवन इंटू नाइन की पावर जीरो। अब माइनस साइन आ जाएगा eleven C one into root eighty two की power ten into nine and so on, चलता रहेगा ऐसे। अब अपन क्या करेंगे, इसमें से इसको घटाएंगे, ठीक है ना। जब भी आपको इवन ऑड चेक करना हो, ठीक है ना, तो अपन क्या करते हैं, इसमें से इसको कम करते हैं, ठीक है, और कम करके फिर देखते हैं कि आगे कितना आ रहा है। तो इसमें से इसको घटाएंगे तो आपके पास में आएगा i plus F minus F dash बराबर, ठीक है। इधर कितना आएगा अपने पास में देखो इलेवन सी जीरो, ये वाली टर्म तो कट जाएगी पूरी की पूरी, ठीक है। अच्छा, इस वाली टर्म में ध्यान से देखना, ये पावर टेन है रूट एटी टू की, तो एटी टू कॉमन आ जाएगा यहां से, और बाकी अंदर जो भी बचेगा आपके पास में इलेवन सी वन, एक टू भी बाहर कॉमन आएगा, नाइन भी चाहो तो कॉमन ले सकते हो, बाकी चाहो तो यहाँ छोड़ दो। फिर आगे से eleven C three into nine cube into एक एटी टू यहाँ पर बचेगा, इस तरीके से ये चलता रहेगा आपके पास, ठीक है। तो ये जो आपके पास में डेटा आ रहा है, ठीक है, इसी डेटा के करस्पॉन्डिंग अब आपको पता चलेगा कि आई जो है आपके पास में, ठीक है ना, इवन है या ऑड है। कैसे? क्योंकि अपने को ये पता होता है कि फ्रैक्शनल पार्ट जो होता है ना, वो कहां से कहां लाई करता है बच्चों, जीरो से वन के बीच, ठीक है। एफ डैश भी जीरो से वन के बीच में होगा, ठीक है। तो इसमें से इसको जब घटाओगे आप तो आपके पास में एफ माइनस एफ डैश की रेंज आ जाएगी, कहां से कहां तक, वन से लेकर के माइनस वन के बीच में, ठीक है ना। मैक्सिमम ये कितना हो सकता है, वन हो सकता है, ठीक है, और मिनिमम आपके पास में कितना हो सकता है, माइनस वन हो सकता है, ठीक है ना। ऐसे क्यों? क्योंकि इसमें से इसको कम करना है आपको। अगर ये जीरो से वन के बीच में कुछ भी हुआ, अगर इसको घटाओगे, ठीक है ना, इसमें से इसको घटाओगे तो वन से ज्यादा नहीं हो सकता। और जैसे फॉर एग्जांपल ये आपके पास में जीरो की तरफ चला गया, ये वन की तरफ हो सक गया, तो माइनस वन की तरफ भी जा सकता है। दैट मीन्स ये माइनस वन से वन के बीच में है, ठीक है। इसके बाद में अपन देखेंगे, देखो ये जो है ये आपके पास में कैसा है, इवन इंटीजर है, ठीक है। आई आपके पास में क्या है, इंटीजर है, तो f माइनस एफ डैश भी एक इंटीजर होगा। तो इस इंटरवल के अंदर ये सिर्फ एक ही इंटीजर पॉसिबल है, that is zero. That means f minus f dash क्या होगा, जीरो, और f minus f dash zero है, दैट मीन्स आई इसी नंबर के बराबर है, और ये आपके सामने कैसा है, ये एक इवन इंटीजर है। दैट मीन्स ये ऑप्शन जो आपको दे रखा था, then I is an even integer, एक सम पूर्णांक है, ये ऑप्शन भी आपका बिल्कुल सही है। तो पहला गलत ऑप्शन था और दूसरा आपका सही ऑप्शन होगा, ठीक है। तो ये आपके चेक कर लिए पहले दो ऑप्शंस।
ठीक है, इसी तरीके से आपको बच्चों आगे वाले जो दोनों ऑप्शन है उनको भी चेक करना है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं उनमें भी क्या करना है। तीसरे ऑप्शन के बारे में बात करते हैं। देखो तीसरे ऑप्शन में आपको दे रखा है सेवन की power hundred is divided by thirteen then the remainder is nine. Seven की पावर हंड्रेड को अगर थर्टीन से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या आएगा, इसके बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहले तो सेवन को लिखा बच्चों अपन ने, देखो सेवन को क्या लिखा, फोर्टी नाइन की पावर फिफ्टी, ठीक है ना। इसको अपने को थर्टीन में कन्वर्ट करना है ना, थर्टीन के रेस्पेक्ट में कन्वर्ट करना है। इसके बाद में अपन ने क्या किया बच्चों, ये जो है इसको लिखा फिफ्टी टू माइनस थ्री की पावर फिफ्टी, ठीक है। अब देखो इसको जब आप ओपन करोगे, क्योंकि 52 क्यों लिखा, क्योंकि 13 से डिविजिबल है, ठीक है। तो अगेन जैसे आप लिखोगे तो सारी टर्म 13 से डिविजिबल होगी, सिर्फ एक टर्म बचेगी आपके सामने, that is 50 C fifty into three की पावर 50। ये जो टर्म है ये 13 से डिविजिबल नहीं है, that means this will be the divisible by 13। तो जो रिमाइंडर आएगा आपके पास में वो उसी टर्म से आएगा जो 13 से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको इस लास्ट वाली टर्म को सॉल्व करना है। 50 सी 50 तो 1 होगा, सो 3 की पावर 50 को 13 से डिवाइड करने से रिमाइंडर कितना आ रहा है। तो अब अपन बात कर लेते हैं, देखो 3 की पावर 50 को, 3 की पावर 50 के लिए क्या करेंगे, देखो 3 की पावर 50 के लिए इसको 27 में कन्वर्ट करेंगे, है ना। इसको लिखा 3 का क्यूब, ठीक है। तो क्यों, क्योंकि 27 में इसलिए कर रहे हैं, 26 के पास में रहेगा वो। तो इसके ऊपर मैंने पावर लगा दी 16, तो 16 इंटू थ्री फोर्टी एट और 9 पीछे रह जाएगा आपके पास में, सो 9 और ये 27 हो जाएगा 26 प्लस 1, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, इसके अंदर फिर से लगाएंगे जब, तो अगेन सारी टर्म्स आपके 13 से डिविजिबल रहेगी, सिर्फ एक लास्ट टर्म नहीं होगी, और इस बार इसी 1 आ गया तो इस पर कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा। So 9 into one, so that will be 9। इसका मतलब इसको पूरे को जब आप 13 से डिवाइड करोगे तो आपका जो रिमाइंडर आने वाला है वो कितना आएगा, 9। तो हमेशा आपको ऐसी टर्म में कन्वर्ट करना होता है, एक टर्म बचती है उसको फिर आगे आपको प्रोसीड करना होता है रिमाइंडर निकालने के लिए, और इसका जो सही आंसर आएगा वो 9 आएगा। क्या 9 दिया है अपने को, तो बिल्कुल शेषफल 9 है, तो ये ऑप्शन भी आपका सही है। दूसरा सही, तीसरा सही, दोनों बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं आ, इसी का फोर्थ ऑप्शन और बच गया है अपने पास में, फोर्थ ऑप्शन के बारे में देखो क्या है फोर्थ ऑप्शन के अंदर। फोर्थ ऑप्शन में आपको ग्रेटेस्ट टर्म पूछी है, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म, ठीक है। आप सबको फॉर्मूला पता होगा न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म। अच्छा इसमें देखना ओनली सिक्स्थ टर्म, सिर्फ एक ही टर्म है आपके पास में, कौन सी, सिक्स्थ टर्म जो आ, क्या है, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है। तो देखिए हमारे पास में आर का एक फॉर्मूला होता है, that is n plus one divide by one plus mod a by b, ठीक है ना। ए क्या होती है पहली टर्म और बी होती है दूसरी टर्म। अच्छा numerically greatest term, numerically greatest coefficient पूछा है, अगर आपको x के बारे में कुछ नहीं दिया गया है तो आपको x को क्या लेना होता है, वहां पे वन लेना होता है, ठीक है। जब x one होगा तब ये न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट कितना होगा, तो x को वन ले लीजिए।
ए पहली टर्म और बी दूसरी टर्म, ये ए और ये B, so A by B कितना आ जाएगा आपके पास वन बाई टू, तो ये तो वन बाई टू आ जाएगा, so one by two plus one that is three by two, so two by three into n plus one, ये आर का फॉर्मूला है, ठीक है। अच्छा, सिक्स टर्म आपको बोला गया कि न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है, ठीक है, तो इसके अंदर देखो एन की क्या पॉसिबल वैल्यू हो सकती है कि आपके पास में आ, ये वैल्यू आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए आपको बोला कि एन की वैल्यू सेवन होगी। तो अब इसमें क्या करते हैं, देखो सिक्स टर्म न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है ना, इसका मतलब ये क्या है, टी फाइव से भी बड़ी है और ये क्या है, टी सेवन से भी बड़ी है, ठीक है ना, टी सेवन से भी क्या है, ग्रेटेस्ट है, है ना। टी सिक्स जो है वो टी फाइव से भी बड़ा है और आ, ये आपके पास में किससे, टी सेवन से भी बड़ा है, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ कि एक बार तो अपन इसके अंदर लगाएंगे इनइक्वलिटी, और चाहो तो सीधा भी याद रख सकते हो, ठीक है ना। ये पांच से तो बड़ा होगा आपके पास में जो आर है, n plus one divide by one plus a by b कितना आया था वन बाई टू, चाहो तो सीधा भी लिख दो, और ये छह से छोटा होना चाहिए आपके पास में। इससे जो आंसर आएगा वही आपका आंसर होगा ना, पांच से छह के बीच में होगा, three by two, so that is fifteen by two minus one, और इधर एन आ जाएगा that is three, eighteen by two, eighteen by two कितना हो जाएगा nine minus one that is eight. So seven point five will be six point five से तो बड़ा होगा एन और एट से छोटा होगा, तो इन दोनों के बीच में कौन सा नंबर आपको दे रखा है, तो इंटीजर होगा that is seven. So again बिल्कुल आपका ये जो फोर्थ ऑप्शन है वो भी सही है, ठीक है ना, इसको आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं। अच्छा, इसमें देखो ओनली सिक्स्थ बोला मींस एक ही न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म है, ऐसा कई बार दो के लिए भी आता है, ठीक है, उसकी भी आप थ्योरी देखिए अच्छे से कि किस तरीके से उस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। क्लियर है? चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसी तरीके से देखते हैं नेक्स्ट थर्ड ऑप्शन, देखते हैं कि ये सही है या गलत। तो इसके अंदर देखिए क्या करना है आपको, eleven C zero, eleven C one, eleven C one, eleven C ten, लेकिन इसमें देखिए क्या दिक्कत है, इसमें कुछ कोएफिशिएंट्स आपके पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव है, ठीक है। तो इसको एक बार अपन लिख के देख लेते हैं, इसका जो पूरा प्रोसेस होता है, और ये तरीका आप ऊपर वालों में भी लगा सकते थे ना, जो अभी अपन थर्ड ऑप्शन में लगा रहे हैं। सो वन प्लस एक्स की पावर इलेवन का एक्सपेंशन लिखेंगे, eleven C zero plus eleven C one x plus eleven C two x square and so on. अब क्योंकि अपने को बाकी टर्म नेगेटिव चाहिए ना, ऑल्टरनेट पॉजिटिव नेगेटिव, तो एक अपन एक्सपेंशन लिखेंगे यहाँ पर वन माइनस एक्स की पावर इलेवन का, और वन माइनस एक्स की पावर इलेवन का क्या आएगा, eleven C zero minus eleven C one x plus eleven C two x square and so on. अब देखो पहली टर्म तो अपने को क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए, तो अपने एक काम करते हैं, इसकी पॉजिटिव, इसकी, इसकी पॉजिटिव वाली टर्म को इसकी लास्ट टर्म से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। So that is eleven C zero into eleven C eleven into x की पावर इलेवन। अब इसकी जो नेक्स्ट टर्म आएगी that is eleven C one into x, और इसकी जो पहले वाली टर्म होगी, पहले वाले में एक्स की पावर टेन होगा, ठीक है, तो that is eleven C ten into x की पावर इलेवन, फिर से ये वापस आएगा। That means ये जो है आपके पास में, ये इन दोनों के प्रोडक्ट के अंदर क्या आ रहा है, eleven C zero eleven C eleven को क्या लिख सकते हो, अच्छा इलेवन सी इलेवन ही रखना है आपको, eleven C one into eleven C ten इसी फॉर्मेट में। तो इन दोनों के प्रोडक्ट के अंदर x की पावर 11 का कोएफिशिएंट है, ठीक है। और यहाँ पर भी आप देखेंगे तो इन दोनों के प्रोडक्ट के अंदर that is one minus x square की पावर 11, ठीक है। दोनों को प्रोडक्ट करोगे तो ये आएगा। तो इसके अंदर से आपको क्या करना है, x की पावर 11 का कोएफिशिएंट निकालना है, जो कितना आएगा बच्चों, जीरो आएगा, क्योंकि इसमें कैसे कोएफिशिएंट्स आएंगे, जीरो, एक्स स्क्वायर, एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर एट। इसमें x की पावर 11 का कोई कोएफिशिएंट नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। ये भी गलत हो गया, तो ये गलत इसलिए हो गया था क्योंकि सी वन था। सी वन होने का मतलब इन दो ही टर्म का सम होगा जो एन पे डिपेंड नहीं करेगा। और ये सही था आपके पास में पहला ऑप्शन, तो पहला ऑप्शन सही है यहाँ पर, दूसरा और तीसरा दोनों गलत है। अब बात कर लेते हैं फोर्थ ऑप्शन के बारे में। सो फोर्थ ऑप्शन में देखो आपको क्या दे रखा है। फोर्थ ऑप्शन में आपको ये दिया गया है कि इसका आपको सम निकालना है, ठीक है। और इसका सम निकालने के लिए देखो एक फॉर्मूला पढ़ते हैं अपन, उस फॉर्मूले का यूज करते हैं सबसे पहले तो N C zero upon one. देखिए एन सी आर की टर्म और नीचे जो है, अगर आर से एक बड़ा नंबर अगर होता है तो इसको अपन कन्वर्ट कर सकते हैं किसके अंदर, ऊपर भी एक बढ़ा दो n plus one C one और नीचे आ जाएगा ऊपर जो आपने नंबर लिखा है वो as it is n plus one. ऐसे यहां पर भी लग जाएगा, देखो एन सी वन इसमें और इसमें एक का गैप होना चाहिए ना, इसका जो आर होता है ना एन सी आर का और नीचे जो नंबर उसमें अगर एक का गैप है, और अगेन एक का गैप होने का मतलब ऐसा नहीं कि ये जीरो और ये एक हो जाए, नीचे वाली टर्म एक ज्यादा है अगर, तो आप ये फॉर्म, इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। यहां से आ जाएगा टू स्क्वायर इंटू ये फिर से बन जाएगा n plus one C two. अच्छा इन दोनों में बढ़ेगा, इसमें भी एक बढ़ेगा, नीचे आर में भी एक बढ़ेगा, तो ये टू बन जाएगा और फिर ऊपर वाला number as it is n plus one. ऐसे ही अगली टर्म आएगी two cube into n plus one C three divide by n plus one. ऐसे चलता रहेगा बच्चों ये लास्ट तक। लास्ट वाली टर्म में आ जाएगा टू की power n plus one into n plus one C n plus one और डिवाइड बाई ऊपर वाला number as it is n plus one. ये सीक्वेंस बन जाएगी आपकी। अब इसमें फायदा क्या हुआ, इसका डिनोमिनेटर सेम बन गया, तो डिनोमिनेटर सेम बन गया तो इसमें क्या कर लीजिए, एन प्लस वन को एलसीएम ले लीजिए। ये क्या है देखो ध्यान से, n plus one C one into two, n plus one C two into two का square, n plus one C three into two का cube, n plus one C n plus one into two की power n plus one. Means one plus x की पावर एन का जो एक्सपेंशन होता है उसमें एक्स की जगह पर क्या पुट किया गया है, टू, तो टू प्लस वन, एक्स की जगह पे टू पुट किया गया, मीन्स वन प्लस टू की पावर एन प्लस वन का ये एक्सपेंशन है। इसको एक्सपेंड, एक्सपेंड करेंगे तो ये सारी टर्म आएगी, लेकिन बच्चों इसके टर्म में ये सारी तो आएगी बट इसके अलावा एक टर्म और भी आएगी, that is n plus one C zero, जो इसमें नहीं दिया गया है, तो उसको आपको इसमें से क्या करना पड़ जाएगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ जाएगा, क्योंकि वो टर्म यहां पर प्रेजेंट नहीं है।
इसको सॉल्व कर लीजिए तो आपको मिलेगा थ्री की power n plus one minus one divide by n plus one. तो ये हो जाएगा बच्चों आपका सही आंसर। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपका? फोर्थ। तो इस क्वेश्चन के अंदर सिर्फ फर्स्ट और फोर्थ ये दो ही ऑप्शन बच्चों आपके सही होंगे। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is question number five के बारे में। फाइव तो हो गया, सिक्स के बारे में। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखिए, ये प्रोबेबिलिटी का वेन डायग्राम से सॉल्व होने वाला जो क्वेश्चन मेरा फेवरेट क्वेश्चन होता है। ऐसा क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में आपका गलत नहीं होना चाहिए। पहले इसका वेन डायग्राम बना लीजिए, उसके बाद जो भी प्रोबेबिलिटीज आपसे पूछी गई है उनको आप बड़े ही आसानी से निकाल सकते हो। कैसे, आइए देखते हैं। ये ए, ये बी, ठीक है, ये बाहर वाली प्रोबेबिलिटी। सबसे पहले बात करते हैं probability of A one by two, probability of B bar four by five. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितना हो जाएगा बच्चों, वन बाई फाइव, ठीक है ना, वन में से इसको घटा देंगे। A and B are the two independent events, so P A intersection B किसके बराबर हो जाएगा बच्चों, इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर, one by two into one by five, that is one by ten, और वन बाई टेन कितना होगा बच्चों, जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो ए इंटरसेक्शन बी कितना है बच्चों, पॉइंट वन, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कितना दे रखा है, one by two, one by two means point five, point five में से पॉइंट वन यहाँ पर आ गया तो यहाँ बचेगा बच्चों पॉइंट फोर, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितना है बच्चों, पॉइंट टू, पॉइंट टू में से पॉइंट वन यहाँ पे आ चुका है तो इधर भी बचेगा पॉइंट वन। चार और एक पांच और एक छह, तो बाहर वाली प्रोबेबिलिटी भी है बच्चों पॉइंट फोर। सबसे पहले तो आप अपना वेन डायग्राम बनाइए, उसके अंदर सारी प्रोबेबिलिटीज को लिखिए एक एक करके, और सबसे पहले आप इसमें इंटरसेक्शन को ही लिख पाएंगे तो इंटरसेक्शन को लिखें, फिर इधर वाले को ए बी में से पहले किसी को भी लिख सकते हो, लास्ट के अंदर जो बाहर वाली प्रोबेबिलिटी है उसको निकाल के। अच्छा ये कहां से निकाली, क्योंकि ये छह आ रही है, पॉइंट छह, टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होती है, तो ये कितनी आ जाएगी आपके पास में, पॉइंट फोर हो जाएगी बच्चों। आगे बात समझ में यहां तक। अब अपने क्वेश्चनों को सॉल्व कर लेते हैं। Probability of A divide by A union B, मतलब टोटल जो प्रोबेबिलिटी है उसमें तो ए यूनियन बी आएगा चार और एक पांच और एक छह, दैट इज पॉइंट सिक्स। इसमें से ए वाली प्रोबेबिलिटी, ठीक है ना, यूनियन में से देखनी है ना, क्योंकि कंडीशनल में क्या होता है, यही सैंपल स्पेस बन जाता है। तो ए यूनियन बी नीचे आएगा और ऊपर सिर्फ ए की प्रोबेबिलिटी, सिर्फ ए नहीं, ए का ए की टोटल प्रोबेबिलिटी, सो पॉइंट फोर और point one that is point five, point से पॉइंट हट जाएगा, तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका फाइव बाई सिक्स। अगले में आते हैं again conditional probability A dash union B dash. देखिए A dash union B dash का क्या मतलब हुआ, ए डैश का मतलब होता है देखो बच्चों ए को छोड़ करके बाकी पूरा, ठीक है, तो ये तो पूरा आ ही जाएगा क्योंकि यूनियन निकालना है तो ये पूरा आ जाएगा। फिर बी डैश का मतलब बी को छोड़ करके पूरा, तो ये पूरा हो जाएगा, तो ये तो सैंपल स्पेस हो जाएगा। तो इसमें सैंपल स्पेस तो कितना हो जाएगा बच्चों, सैंपल स्पेस तो हो जाएगा इस बीच वाले को छोड़ के बाकी पूरा हो जाएगा, मतलब पॉइंट नाइन।
ठीक है। अब लेकिन इसी सैंपल स्पेस में, ये जो आपने सैंपल स्पेस लिया है ना पॉइंट नाइन वाला, इसके अंदर ए इंटरसेक्शन बी कितना है, तो इसमें तो ए इंटरसेक्शन बी है ही नहीं, वो तो खाली था, तो वो कितना है इसमें जीरो, तो ये आंसर कितना आएगा जीरो। तो ये बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, सेकंड ऑप्शन भी जीरो, क्योंकि इसी सैंपल स्पेस में आपसे होना चाहिए आपके ऊपर वाली जो प्रोबेबिलिटी होती है वो। आगे चलते हैं probability of A by B, ठीक है ना। Probability of A by B का क्या मतलब होता है बच्चों, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी में से ए की प्रोबेबिलिटी है ना। सैंपल स्पेस कौन सा है, बी वाला, तो बी वाले में कितना है पॉइंट वन और पॉइंट वन, पॉइंट टू, और इसके अंदर इसी सैंपल स्पेस में ए कौन सा है, तो इसी सैंपल स्पेस में ए सिर्फ इतना ही होगा, पूरा नहीं होगा, so that is point one, so that is one by two. तो ये ऑप्शन भी बच्चों बिल्कुल सही है। लास्ट वाला A dash intersection B dash, ठीक है ना, ए डैश और बी डैश का इंटरसेक्शन लेना है इस बार, तो इंटरसेक्शन के अंदर कौन सा आएगा, ए डैश मतलब ए को छोड़ करके, बी डैश मीन्स बी को छोड़ करके, तो that means ये बाहर वाली जो प्रोबेबिलिटी है इंटरसेक्शन में सिर्फ ये आएगी, ठीक है। चाहो तो इसको आप one minus P A union B भी लिख सकते हो, तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो two by five means point four, ये ऑप्शन भी आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। वैसे ये जो बाहर वाली ए और बी के बाहर वाली जो प्रोबेबिलिटी होती है वो होता है A dash intersection B dash, clear. तो ये बहुत ही मेरा फेवरेट क्वेश्चन आता है, इस टाइप में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप वेन डायग्राम बना करके इस तरीके से इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं, क्लियर है। चलिए आगे चल लेते हैं, बात करते हैं next question, that is question number seven. अच्छा सेवन तो है ही नहीं, आगे आ जाते हैं बच्चों अपने इंटीजर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। इसमें आपके जो आंसर्स होंगे वो न्यूमेरिकल टाइप्स के होंगे। सो चलिए अपन बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर जो वन है, ठीक है, उसके बारे में कि क्या उस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ठीक है। सो लेट ए बराबर four to the power one divide by four zero one minus one for each n will be greater than equal to this. ये आपको दे रखा है, इसकी वैल्यू फाइंड भी दे रखी है फोर की पावर के, तो के निकालना है कितना होगा। चलिए देख लेते हैं कितना आएगा। सबसे पहले तो देखो, क्योंकि एन सी वन के साथ में क्या चाहिए होता है बच्चों, अपने को ए चाहिए होता है, यहाँ पर ए नहीं दिया गया है तो इसको ए से मल्टीप्लाई कीजिए, ए बी एन बराबर N C one A plus N C two A square. अब अच्छा लग रहा है, बाइनोमियल टाइप का लग रहा है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा वन प्लस ए की पावर एन का एक्सपेंशन, लेकिन अगेन इसमें एन सी जीरो नहीं है तो उसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, that is A into B की पावर एन, ठीक है। वन प्लस ए अपने को पता है, अपन यहां से उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं वन प्लस ए की, ठीक है। एन सी जीरो वन होता ही है अपने पास में, बी ए बी एन। अब लेकिन आपको करना है क्या, देखो B two zero two thousand six minus B two thousand five, तो यहाँ पुट कर देते हैं, देखो A B two thousand six minus A B two thousand five बराबर कितना आएगा देखो, वन प्लस ए की पावर एन की जगह एक बार 2006 पुट करना है, माइनस वन और फिर माइनस वन प्लस ए की पावर 2005 और इसमें से माइनस वन करोगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस वन, तो ये तो कट जाएगा आपके पास में। वन प्लस ए की पावर 2005 कॉमन आ जाएगा, वन प्लस ए की पावर 2005 कॉमन आ गया, तो यहाँ बचेगा वन प्लस ए, उधर से माइनस वन तो इधर बचेगा ए, इधर से भी ए कॉमन आ जाएगा बच्चों, ए इंटू बी की power two thousand, B two thousand six minus B two thousand five, तो इस ए से ए कट भी जाएगा जो अपन ने मल्टीप्लाई किया था, तो इसका जो वैल्यू आएगा वो आएगा वन प्लस ए की पावर 2005। अब अपन निकाल लेते हैं कि वन प्लस ए की पावर 2005 कितना होगा यहां से। So that will be one plus A बराबर four to the power one upon four zero one, ठीक है। इसमें पावर करनी है आपको कितनी, 2005 दोनों साइड, सो वन प्लस ए की पावर 2005 बराबर इसकी पावर 2005 करेंगे, so four two thousand five divide by four zero one that is five, ठीक है। So four to the power five answer आएगा। हमें दे रखा है कि इसका आंसर ये है, तो 4 की पावर के दे रखी है, तो के की जो वैल्यू आ जाएगी बच्चों कितनी आ जाएगी, 5। तो ये आंसर आपको आपकी आंसर की में भरना है, दैट इज 0 5। क्लियर है सभी को? तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था, ठीक है। चलिए आगे चल लेते हैं, बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन। देखिए क्या करना है अपने को उसमें। क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर आपको मैथमेटिक्स वाला वर्ड, इस पर आपने बहुत सारे क्वेश्चंस किए होंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं देखिए आज, और देखते हैं कि इस क्वेश्चन में हमें करना है क्या। Consider the letter of the word mathematics, there are 11 letters, हमें पता है इसमें 11 लेटर है, क्लासिफाइड रिपीटिंग नॉन रिपीटिंग, कुछ इसमें से रिपीट हो रहे हैं कुछ नहीं रिपीट हो रहे हैं, ये रिपीट हो रहे हैं, ये दे दिया है आपको एम ए टी, ये रिपीट नहीं हो रहे हैं, इसके बारे में भी दे दिया गया है, सब कुछ दिया हुआ है। फिर करना क्या है, consider the letter of the word, there are 11 letters of them, letters are classified as repeating and non repeating letter, ठीक है। हाँ, ये सारी चीज आपको दे रखी है। अब आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, possible number of words taking all letters at a time such that in each word both M's are together, दोनों एम एक साथ आने चाहिए, ठीक है। And both T's are together, दोनों टी भी बच्चों एक साथ आने चाहिए, ठीक है। But not, but both A's are not together, लेकिन ए एक साथ नहीं आने चाहिए। तो पहले तो ये दो ग्रुप बन गए बच्चों आपके पास, एच ई आई सी और एस। पहले तो इसको अरेंज कर देते हैं, इसको कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, 1 2 3 4 5 6 7, इसको अरेंजमेंट कर सकते हो बच्चों आप 7 फैक्टोरियल तरीके से, ठीक है।
इसके बाद में इन सात लेटर्स के बीच में कितने गैप्स होंगे बच्चों, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। अगर इस गैप में डाल दें तो एक अभी भी साथ में नहीं रहेगा, तो लेकिन क्योंकि ए दो ही है अपने पास, तो उन आठ में से दो गैप हमें सेलेक्ट करने पड़ेंगे, that is eight C two, ठीक है। अब उन दो गैप के अंदर क्योंकि दोनों ए आइडेंटिकल है इसलिए एक ही तरीके से अरेंज कर सकते हो। अगर डिफरेंट होते तो टू फैक्टोरियल तरीके से होता, बट अभी फिलहाल उनको एक ही तरीके से डाल सकते हो। जो दो गैप सेलेक्ट हुए हैं दोनों में आप ए को पुट कर दीजिए, किसी को भी पहले में पुट कर दीजिए क्योंकि दोनों ए है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये आपको आंसर होगा और आपको दिया गया है कि इसका answer x factorial into eight C two है, ठीक है ना, मतलब एट सी टू तो है ही, साथ में एक्स फैक्टोरियल दिया है, तो एक्स की जगह कितना आ जाएगा बच्चों, seven. Then the value of x is, तो x का मान ही आपको निकालना था, तो आंसर हो गया बच्चों आपका सेवन, ठीक है। बड़ा ये सिंपल सा क्वेश्चन था, बस आपको इसको अच्छे से समझते हुए क्वेश्चन में आगे बढ़ना था। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों question number three. Question number three में देखो हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको दे रहा है the number of five digit number having the product of digits is twenty. तो ट्वेंटी के फैक्टर्स करो कितना आएंगे, टू इंटू टू इंटू फाइव, यही होंगे। इसका पांच डिजिट का नंबर बनाना है, इसका मतलब इसके अंदर कुछ और भी डिजिट्स होंगे। तो देखो क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है जिसमें प्रोडक्ट ट्वेंटी आ जाए। तो देखो मैं लिख रहा हूं वन वन टू टू और फाइव। एक तो ये पांच डिजिट हो सकते हैं, इन पांच डिजिट से जो नंबर्स बनेंगे आपके पास में उनका प्रोडक्ट कितना आएगा बच्चों, ट्वेंटी। इसके अलावा और क्या हो सकता है, देखो बच्चों वन वन, इसको भी वन कर दो, इस टू को इसके साथ में मिला दो तो ये हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा फाइव। एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि तीन वन हो जाए, एक चार हो जाए, एक पांच हो जाए, तो इन पांच डिजिट्स का प्रोडक्ट भी ट्वेंटी हो जाएगा। इसके अलावा और कुछ मिला दें क्या, तो देखो अगर फाइव को टू, फाइव के साथ में अगर टू को मिला तो टेन आता है, तो टेन डिजिट नहीं है, डिजिट का मतलब होता है जीरो से नौ के बीच में ही आना चाहिए। इसका मतलब टू को फाइव के साथ तो नहीं मिला सकते, टू को वन के साथ मिलाएंगे तो वापस टू ही आएगा, तो उसको मिलाने कोई फायदा नहीं। मतलब ये दो ही पॉसिबिलिटीज है आपके पास। इसके अरेंजमेंट्स कर सकते हो बच्चों, five factorial by two factorial into two factorial, मतलब एक सौ बीस बटे चार कितना आएगा, चार से डिवाइड करोगे तो फोर थ्री थर्टी आ जाएगा बच्चों। ऐसे इसको कर लो, ये फाइव फैक्टोरियल बाई वन इसमें तीन बार रिपीट हो रहा है, so that is three factorial, that is six, so one twenty by six that will be twenty. So thirty words पहले वाले होंगे, ट्वेंटी बाद वाले, टोटल आ जाएंगे बच्चों पचास वर्ड्स। तो इसका जो सही आंसर होगा दैट इज फाइव जीरो, ठीक है ना, जीरो फाइव नहीं फाइव जीरो। क्लियर है? तो ये था आपके पास में क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं question number four. Question number four में देखो क्या है आपके सामने।
क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर है the number of integral solution of the equation this such that these conditions, ठीक है ना, ये सारी कंडीशंस आपको दी गई है, ठीक है। तो आपको बताना है कि इस इक्वेशन के नंबर ऑफ इंटीग्रल सॉल्यूशंस कितने होंगे, ठीक है। देखो कैसे करते हैं इन क्वेश्चनों को। सबसे पहले तो इसको बनाते हैं अपन कैसा, x ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर इक्वल का साइन नहीं है तो इसको अपन बनाएंगे x greater than minus one type का ना, सभी को, ताकि माइनस वन से बड़े नंबर सबको जब बना लेंगे ना, मतलब जीरो या जीरो से बड़े होंगे ना, एक्स वाई जेड डब्ल्यू सब जीरो से बड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इसको बनाते हैं, तो माइनस वन करना पड़ेगा दोनों side, so x minus one will be greater than minus one, ठीक है। या तो इसको ऐसा बनाना है या x greater than equal to zero, दोनों में से कुछ भी बना लो, काम चल जाएगा। तो इसमें मैंने माइनस वन कर दिया दोनों साइड, सॉरी प्लस वन करना पड़ेगा, x प्लस वन करोगे तो इधर कितना आएगा माइनस वन। पहले वाले को आ, t प्लस वन है ना, इसमें क्या कर दिया x के अंदर ऐसा वन जोड़ दिया ना, तो x प्लस वन और उधर आ जाएगा माइनस टू प्लस वन, ठीक है, ये आ जाएगा। दूसरे वाले में माइनस वन लाने के लिए टू सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, y minus two will be greater than minus one. इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं क्योंकि greater than equal to zero चलेगा अपने पास, ठीक है। और नेक्स्ट वाला आपके पास में क्या है, w3 है, तो उसमें करना पड़ेगा आपको w minus four will be greater than minus one, ठीक है। देखो माइनस वन से बड़ा है नंबर, इसका मतलब क्या होगा बच्चों, वो आपके सामने जीरो या जीरो से बड़ा होगा। इसको टी टू नाम दे दिया, ये भी जीरो या जीरो से बड़ा, ये z रहने दो, ये चाहो तो टी थ्री दे दो इसको भी, और ये क्या हो गया बच्चों टी फोर, ठीक है। माइनस वन से बड़ा मीन्स टी फोर भी greater than equal to zero, T three भी greater than equal to zero, T two भी greater than equal to zero, T one भी greater than equal to zero, ठीक है। माइनस वन से बड़ा है दैट मीन्स जीरो या जीरो से बड़ा, और जीरो या जीरो से बड़ा है मतलब सिंपल जीरो या जीरो से बड़ा, मतलब ये नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन अब आपने क्या किया, x प्लस वन को टी वन माना, तो x कितना आ जाएगा बच्चों T one minus one, y minus two बराबर टी टू, तो y कितना आ जाएगा बच्चों T two plus two, z T three के बराबर है इसको टी थ्री, और w माइनस फोर बराबर T four, so that is T four plus four will be less than twenty five. ये इक्वेशन बन गई आपके पास। इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन निकालने हैं, इसको जोड़ दीजिए, कितना है T one plus T two plus T three plus T four, कितना आएगा चार और दो छह माइनस एक पांच, पांच सब्ट्रैक्ट कर दीजिए पच्चीस में से, तो कितना आ गया बच्चों चार पांच छह, पांच सब्ट्रैक्ट करोगे तो ट्वेंटी आएगा, है ना, ट्वेंटी। अब क्या करना है, जब इनइक्वलिटी होती है तो अपन एक वेरिएबल और इंसर्ट करते हैं उसके अंदर, T one plus T two plus T three plus T four, plus T five. अच्छा, ट्वेंटी से लेस होना चाहिए, मतलब नाइनटीन तक का सम हो सकता है, ठीक है। अच्छा, क्या नाइनटीन ही होगा, क्या एटीन नहीं हो सकता? तो एटीन हो सकता है, जब एटीन होगा तो टी फाइव कितना हो जाएगा अपना, वन हो जाएगा, ठीक है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए अपन ये नया वेरिएबल इंसर्ट करते हैं ताकि वो सारे ट्वेंटी से छोटे जितने भी सम्स होते हैं सबको वैलिड कर दे। अच्छा, नाइनटीन के बराबर हो सकता है sum T one plus T two plus T three plus T four, that means T five में भी कंडीशन क्या है, टी फाइव भी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। तो इन पांचों, ये पांचों जीरो या जीरो से बड़े हैं, दैट मीन्स इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन आपको कैलकुलेट करने हैं। तो इसमें फॉर्मूला लगाएंगे 19 plus five minus one C five minus one, कितना आएगा बच्चों, 19 प्लस फोर ट्वेंटी थ्री सी फोर, ठीक है। आपको दे रखा है कि इसका आंसर है म्यू सी लेमडा, तब find the value of mu, means ये ऊपर वाला नंबर आपको निकालना है और इसकी वैल्यू आ जाएगी बच्चों 23। सो यही है बच्चों आपका सही आंसर। क्लियर है? तो that is question number four, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या दिया है देखो, अच्छा ये जो चार क्वेश्चन है सेक्शन डी के अंदर, इनके जो आंसर्स है वो डेसिमल टाइप के आंसर्स दिए गए हैं, ठीक है। तो चलिए अपन देखते हैं कि इनके जो भी है वो उसी तरीके से इनका आंसर मीन्स डेसिमल में आ सकता है, जैसा आपको यहाँ पर बोला गया है, इस टाइप से कुछ भी आंसर इसमें पॉसिबल हो सकता है। तो बात करते हैं सबसे पहले, सबसे पहला question x plus one by x plus one की पावर सिक्स, इसको हमें एक्सपेंड करना है। तो इसको एक्सपेंड करने के लिए हमने इसको वन को पहली टर्म ले लिया, इसको दूसरी term, so six C zero plus six C one into x plus one by x plus six C two into x plus one by x का होल स्क्वायर। ऐसे ही बच्चों आपको लास्ट में आएगा six C six into x plus one by x की पावर सिक्स, ठीक है। लेकिन आपको करना क्या है, then find the value of a naught. अच्छा ए नॉट मतलब इसमें से आपको बच्चों कांस्टेंट टर्म निकालनी है, कितनी होगी ना कांस्टेंट टर्म। आइए देखते हैं कितनी आएगी इसकी कांस्टेंट टर्म। देखो पहली टर्म है क्या, सिक्स सी जीरो, तो ये कांस्टेंट होगी बिल्कुल, वन होगा इसका answer. Six C one into this, तो देखो इसमें x आएगा, वन बाई एक्स आएगा, कहीं कांस्टेंट नहीं आएगा, तो इसमें कोई कांस्टेंट टर्म नहीं आएगी। अगले में चलते हैं सिक्स सी टू, क्या इसमें कांस्टेंट टर्म आएगी? तो इसमें बिल्कुल आएगी बच्चों। कौन सी टर्म आएगी, इसको आप एक्सपेंड करके भी देख सकते हो, a square plus b square plus two a b, तो वहां पर टू आएगा, कांस्टेंट टर्म एक्स एक्स कट जाएगा, तो इसमें आएगी बच्चों फिर से, और वो कौन सी होगी, वो इसकी मिडल टर्म होगी टू सी वन। इसी तरीके से या तो आप लिख करके देख सकते हो आगे वाली, नहीं तो आपको सिमिलरिटी से पता चल जाना चाहिए। पहली में आ रही है, दूसरी में नहीं आ रही, तीसरी में फिर आ रही है, इसका मतलब चौथी में नहीं आएगी, लेकिन पांचवी में फिर आएगी सिक्स सी फोर, और उसमें क्या होगा x plus one by x की पावर फोर, उसकी मिडल टर्म, उसकी मिडल टर्म कितनी आएगी बच्चों, फोर सी टू। ऐसे ही सिक्स सी सिक्स, उसमें कितना आएगा x plus one by x की पावर सिक्स, और उसकी मिडल टर्म कितनी आएगी बच्चों, सिक्स सी थ्री।
ठीक है, तो ये आएगी आपके पास में कांस्टेंट टर्म, इसको कैलकुलेट कर लीजिए, यही आपका आंसर है one plus six into five by two into two, तो टू से टू कट गया तो वन प्लस थर्टी प्लस, अगली टर्म देखते हैं, ये सिक्स सी टू ही है again, six into five by two, four into three by two, ठीक है, तो टू इंटू टू फोर से फोर कट जाएगा, कितना आएगा six into five thirty, thirty into three ninety, तो ये आ गया बच्चों नाइन्टी। लास्ट टर्म ये तो वन हो गया, ये आएगा बच्चों आपका ट्वेंटी, कैलकुलेट कर लीजिए, thirty ninety one zero ten plus thirty one forty, one forty one, तो ये है बच्चों आपका ए नोट। ठीक है, आते हैं देखो वापस क्वेश्चन की तरफ, ए नोट वन फोर्टी वन है, ठीक है, तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट निकालना है आपको, सो one forty one by hundred कितना होगा वन पॉइंट फोर वन, और इसका फ्रैक्शनल पार्ट कितना है बच्चों पॉइंट फोर वन। तो आपको इसको डेसिमल के हिसाब से इस तरीके से अपनी आंसर की में लिखना है आंसर को, that is point four one. Clear है? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं next question, that is question number two. Question number two में देखो क्या करना है आपको। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है कि eight man and two women, इनको आपको क्या करना है, इनको आपको एक सर्कुलर टेबल के ऊपर बिठाना है, वहां पर कुछ सीट्स रखी गई है। तो क्या है देखो पूरा पढ़ते हैं। एट मेन और two women have to seated around a circular table such that no two women sit together. If P and Q denote the respective number of ways of sitting these people around the table, when seats are numbered and unnumbered, then Q by 10 P. अच्छा, पहले तो है देखो नंबर्ड वाली, ये कौन सी है P, और Q कौन सा है बच्चों अननंबर्ड वाली, ये वाली। तो पहले एक काम करते हैं अपन Q निकाल लेते हैं, अननंबर्ड वाला बड़ा आसान रहता है, ठीक है ना। इसमें क्या करना है, आ, सीट्स है आपके पास में सर्कुलर टेबल पर, तो पहले आप आठ लोगों को, आठ आदमियों को एक टेबल पे बिठा दो। तो एक सर्कुलर टेबल पर आठ आदमी कितने तरीके से बैठ सकते हैं बच्चों, eight minus one factorial, that is seven factorial. अब देखो एक रो में जब आठ लोग बैठते हैं तो उसके पास में एक गैप ज्यादा हो जाता है ना, एक लेफ्ट साइड में भी और एक राइट हैंड साइड में भी, ठीक है, तो एक एक्स्ट्रा होता है, बट सर्कुलर के अंदर वो वापस आकर के मिल जाता है तो एक ही काउंट होता है। तो आठ लोगों के बीच में आठ ही गैप्स होंगे, तो उन आठ में से दो गैप आप सिलेक्ट कर लीजिए बच्चों, कोई से भी, एट सी टू, आपने दो गैप सिलेक्ट कर लिए। अब वहां पर दोनों लेडीज को बिठा दीजिए तो वो एक साथ नहीं बैठेगी, सो that is two factorial यहाँ पे आ जाएगा। तो आपका आंसर आएगा बच्चों seven factorial into eight into seven by two into two, ये तो कट जाएगा, seven into eight will be eight factorial into seven. तो ये है आपके पास में कितना क्यू, ठीक है ना। क्यू की वैल्यू निकाल ली है अपने अननंबर्ड वाला ना, Q will be equal to, इधर लिख देते हैं सेवन इंटू एट फैक्टोरियल, ठीक है। अब आ जाते हैं देखो बच्चों पी पर, है ना। पी वाले में क्या करते हैं देखो, पी वाला थोड़ा सा बच्चों अच्छी तरीके से करना है। इसको देखो करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, ठीक है ना। आ, दो तरीके बताता हूं मैं आपको, दोनों में से जो भी आपको बेटर लगे, ठीक है ना, वो आप लगा दीजिएगा। पहले तो देखो एक नॉर्मल सा तरीका है, ठीक है, नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्शंस हम लोग पढ़ते हैं क्लास के अंदर, ठीक है। जब वो एक सर्कुलर टेबल के ऊपर हो तब क्या होता है, और जब एक रो में होता है तो क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले सर्कुलर का जो तरीका है उसमें नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्शंस करके अपन क्या कर लेते हैं, वहां पर दो लेडीज को बिठा देंगे, ठीक है। तो उसके लिए पहले लेकिन अपने को दो सीट्स को सिलेक्ट करना पड़ेगा। इस बार अपने पास में जो सीट्स है ना, वन टू थ्री अप टू आपके पास में टोटल दस सीट्स है, क्यों नंबर्ड किया हुआ है मीन्स इन दस में से आपको दो सीट्स ऐसी सिलेक्ट करनी है जो नॉन कॉन्जिक्यूटिव हो। तो अपन क्या करेंगे, इन दस में से कोई भी एक सीट को सिलेक्ट कर लेते हैं, that is ten C one, ठीक है। तो दस में से एक सिलेक्ट कर ली। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास में ये वाली सीट आ गई वो, ठीक है, तो ये आ गई, तो इसके बाद में आपको क्या करना है, ये वाली भी सिलेक्ट नहीं करनी है और ये वाली भी सिलेक्ट नहीं करनी है। आगे बात समझ में सबको? तो ये दोनों सिलेक्ट नहीं करनी है, तो अच्छा आपको दो ही लेडीज को बिठानी है, एक आप पहले सिलेक्ट कर चुके हैं और ये दोनों आपको करना नहीं है। तो अब आप क्या कर लीजिए, जो रिमेनिंग जो आपके पास में जो सात सीटें हैं, क्योंकि टोटल दस थी, एक आप कर चुके हो, दो आपको करनी नहीं है, तो पीछे कितनी बचेगी, सात। तो उस सात में से कोई भी एक सीट और सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ दो का सिलेक्शन है इसलिए बहुत आसान है, तीन का होता तो फिर अपने को लीनियर वाला मेथड लगाना पड़ता है ना। फिर इन सात के अंदर से हम दो नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्ट करने के लिए जो आप रो के अंदर जो फॉर्मूला पढ़ते हैं, एक रो में से एन में से आर नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्शंस करने का वो फॉर्मूला लगाते, बट क्योंकि यहाँ पर तो वो है नहीं, तो आपको सिंपल इन सात में से एक सीट सिलेक्ट करनी है, तो किसी एक को सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि एक आपने ये वाली सिलेक्ट की थी, ये दोनों आपने की नहीं, तो अब कोई सी भी इसमें से सिलेक्ट होगी तो वो नॉन कॉन्जिक्यूटिव ही होगी। ये हो गई आपके पास में। लेकिन इसमें गड़बड़ हो जाती है बच्चों, जब अपन वन बाई वन सिलेक्शन करते हैं, अगर अपन दोनों सिलेक्शन एक साथ करते हैं ना तब तो रिपीटेशन नहीं होता है, लेकिन अगर आपने एक सिलेक्शन पहले किया और एक बाद में किया, तो ऐसा सिलेक्शन करते टाइम पे हमेशा ध्यान रखिए रिपीटेशन होता है। क्या रिपीटेशन होगा कि जैसे इस सर्कुलर टेबल के अंदर पहली बार में दूसरा सिलेक्ट हुआ, फिर मेरे पास में जैसे एट्थ वाली सीट सिलेक्ट हो गई, तो एक तरीका तो ये हो गया। अब ऐसा हुआ कि पहली बार जब आपने दस में से एक सिलेक्ट किया उसमें एट वाली सिलेक्ट हुई, और जब आपने सेवन सी वन सिलेक्ट किया उसमें दो वाली सीट सिलेक्ट हो गई, तो सिलेक्ट तो दो और आठ वाली सीट हुई ना आपके पास में। पहले इसमें ये टेन सी वन में आया, ये सेवन सी वन में, इसमें ये टेन सी वन में आ गया, ये सेवन सी में, लेकिन कौन से नंबर की सीट सिलेक्ट हुई दोनों केस में, टू और एट नंबर की। तो ये दो अलग अलग सिलेक्शन थोड़ी, ये तो सेम सिलेक्शन है, तो इसमें रिपीटेशन हो जाता है, तो इसलिए इसको क्या कर देते हैं, टू से डिवाइड कर देते हैं।
ये तो आपने क्या कर दिया, ये आपने दो सीट सेलेक्ट कर ली जो नॉन कॉन्जिक्यूटिव होगी। अब इन दो सीटों के ऊपर आप क्या कर सकते हो, इन दो लेडीज को कितने तरीके से बिठा सकते हो, टू फैक्टोरियल तरीके से, ठीक है। दोनों लेडीज बैठ गई और दोनों एक साथ बैठी नहीं है क्योंकि हमने नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्ट करके उनको बिठाया है। अब बच गए आठ लोग, आठ सीटें खाली है, उनको बिठा दीजिए आठ सीटों पर, जैसे बैठना चाहे, एक के ऊपर दूसरा बैठेगा नहीं, तो आठ के ऊपर सीटों पर आठ लोगों को बिठाने का तरीका एट फैक्टोरियल, ये कट जाएगा तो ये आ जाएगा बच्चों सत्तर इंटू आठ फैक्टोरियल, ये आ गया आपके पास में क्यू, ठीक है। एक तरीका तो इसको निकालने का, सॉरी क्यू तो पहले आ गया था, ये पी आ गया सेवेंटी इंटू एट फैक्टोरियल। आ गई बात समझ में। अब आते हैं अपन दूसरे तरीके से, ठीक है ना। जब नंबर्ड है आपके पास में, ठीक है, और आपको क्या इन दस लोगों को बिठाना है, ठीक है, तो अच्छा वैल्यू तो आ गई अपने पास में, इससे आपका आंसर पता चल जाएगा, बट मैं आपको एक तरीका और होता है वो भी बता देता हूं क्या लगेगा उसमें। पहले आप क्या कर लो, सभी को बिठा दो, जब लेडीज एक साथ में बैठी है, ठीक है, और चाहे लेडीज साथ में बैठी है या ना, या ना बैठी, सारे निकाल लेते हैं पहले। सो, आठ और दो दस लोगों को एक नंबर्ड किए गए हैं ऐसे ऐसे वन टू थ्री, ले, लेकिन है सर्कुलर टेबल, ठीक है। तो यहाँ पर आप कितने तरीके से बिठा सकते हो उनको, उनको आप टेन फैक्टोरियल तरीके से बिठा सकते हो, क्यों नंबर करने के बाद में रो का काम करेगा, ठीक है ना। एक पहली सीट, एक दूसरी सीट और एक दसवीं सीट, दस फैक्टोरियल तरीके से आप इनको बिठा सकते हो। अब इसके अंदर क्या होगा, इसमें से वो सब्ट्रैक्ट कर दो जब दोनों लेडीज लगातार दो सीटों पर बैठी है, ठीक है ना। तो देखो लगातार कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, जैसे एक वन टू का बन जाएगा, फिर एक टू थ्री का, एक थ्री फोर का, एक फोर फाइव का, ऐसे लास्ट में एक दस वन का, ठीक है ना। तो टोटल कितने पेयर बनेंगे, ऐसे दस पेयर बनेंगे, ठीक है। उन दस पेयर के अंदर उन दो सीटों पर दोनों लेडीज को बिठाने के भी दो तरीके हो जाएंगे, that is two factorial, so ten into two factorial. अब इसके बाद में आपके पास में जो आठ जो लोग भी थे, ठीक है ना, जो दो लगातार लेडीज बैठी है और आठ लगातार जो जो पर्सन्स बैठे वो भी आपस में अरेंज हो सकते हैं, तो वो आ जाएगा आपके पास में एट फैक्टोरियल तरीके से, ठीक है। इसमें से एट फैक्टोरियल कॉमन ले लीजिए, तो यहां पर कितना बचेगा, ten into nine ninety minus twenty, तो कितना आ गया बच्चों, सेवेंटी इंटू एट फैक्टोरियल। अब आप कहेंगे कि सर ये तरीका तो आसान था, फिर पहले वाला क्यों बताया? क्योंकि देखिए कई बार ऐसा होता है क्वेश्चन के अंदर कि आपको नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्शन की ही रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो वो तरीका मैंने इसलिए बताया ताकि आपको नॉन कॉन्जिक्यूटिव सिलेक्शंस करने आए, ठीक है। बाकी इस क्वेश्चन को तो आप इस तरीके से भी कर सकते थे। ये आपके पास में क्या आ गया, P। अब आपसे जो पूछा गया आप वो निकाल लीजिए, Q by ten P, Q कितना है अपने पास, सात इंटू आठ factorial divide by ten into P, P कितना है बच्चों, सेवेंटी इंटू एट फैक्टोरियल। एट से एट कट जाएगा, सात से कट जाएगा दस बार, तो वन बाई हंड्रेड, और वन बाई हंड्रेड में पॉइंट जीरो वन, ठीक है ना। ये आंसर आपको अपनी आंसर की में भरना है। तो जिन लोगों ने भी ये आंसर भरा है पॉइंट जीरो वन, ठीक है, उन लोगों का ये आंसर क्या होगा बच्चों, सही होगा। क्लियर है?
अच्छा अच्छा इसमें भरने का आपका तरीका आप पढ़ लीजिए, आपको डेसिमल के पहले भी अगर कुछ डिजिट्स लगाने हैं जीरो वगैरह तो वो भी आप लगा सकते हैं। चलिए आगे चल लेते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो क्या करना है अपने को। क्वेश्चन नंबर थ्री में दे रखा है bag contain ten ball number zero to nine, ठीक है ना, जीरो वन टू से लेके नौ तक, ठीक है ना, दस बॉल है आपके एक बैग के अंदर, ठीक है ना, बैग में डाल दीजिए इसको। The balls are such that the person picking a ball out of the bag is equally likely, मतलब सभी को निकालने का तरीका मतलब बराबर है। Any one of them, a person picked a ball and replaced in the bag, एक बॉल निकालता है और वापस इसके अंदर बैग के अंदर डाल देता है। आफ्टर नोटिंग इट्स नंबर, इसका नंबर नोट करता है, ठीक है ना। तो मान लेते हैं कि पहली बार में जो निकाली, ठीक है ना, वो बॉल ए थी, ठीक है, उसका जो नंबर था वो कितना था, ए था आपके पास, ठीक है। इसके बाद में क्या है, he repeated this process two more time, ऐसा ये दो बार और करता है ना, एक बॉल फिर इसने निकाली, मान लिया, उसको नोट कर लिया, वो क्या आ गया, बी आ गया। ऐसे ही एक बार फिर इसने एक बॉल निकाली, ठीक है, फिर इसको चेक किया, वो मान लिया सी आ गया, ठीक है ना। He repeated this process two more time, means एक तो पहली बार कर लिया और दो बार उस प्रोसेस को और किया, मतलब उसने एक बॉल निकाली थैले में से, उसका नंबर नोट किया, फिर उसको वापस डाला, फिर दूसरी बॉल निकाली, उसका नंबर नोट किया, फिर डाला, तीसरी बॉल निकाली, फिर उसमें डाल दी, ठीक है। तो इस तरीके से तीन बार उसने एक बॉल को निकाल निकाल के उसके नंबर नोट कर लिए। अब क्या है आगे, the probability that the ball picked first is number higher than the ball picked in the second. अच्छा, ये कह रहा है कि जो पहली बार में जो बॉल निकली थी वो दूसरी बार में जो बॉल निकली है उससे ज्यादा है उसका नंबर, ठीक है ना। जैसे मतलब पहली बार में अगर नाइन्थ नंबर की निकली है तो दूसरी बार में सात नंबर की, पहली बार में अगर आठ नंबर की निकली है तो दूसरी बार में चार नंबर की, मीन्स पहली वाली का नंबर ज्यादा है दूसरी वाली से, है ना, ये ध्यान रखना है। And the ball picked second is number is greater than the ball picked in the third. और तीसरी की जो है, जो दूसरी बार जो निकाली थी उसका नंबर तीसरी वाली से ज्यादा है, मतलब इनका जो ऑर्डर है ना वो ये है, पहली बार वाली का सबसे बड़ा, दूसरी बार उससे छोटा, तीसरी बार का सबसे छोटा, इस ऑर्डर में वो निकले हैं आपके पास में, ठीक है। पिक्ड इन, ठीक, he repeated the process, the probability that the ball, अच्छा इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि इस तरीके से आपको बॉल निकली है। तो सबसे पहले देखो तीन बार उसने किया है, तो पहली बार में दस बॉल थी, दस में से एक निकाली दस, फिर वापस डाल दी, दूसरी बार में भी दस बॉल बची, तीसरी बार निकाली, फिर उसके पास में कितनी थी, दस थी, ठीक है। अब बात करते हैं इसके अंदर कि इस ऑर्डर में किस तरीके से निकलेगी, ठीक है। तो इसमें क्या होगा देखो बच्चों, आपके सामने आ, आपके दस थे नंबर्स थे, जीरो से वन टू से लेके नाइन तक, ठीक है। तो पहली बार के अंदर जब उसने निकाली वहां से बॉल, ठीक है, तो ये जो दस है आपके पास में, ठीक है ना, दस में से जो भी निकली आपके पास में, नाइन्थ वाली भी निकल सकती है, टू वाली भी निकल सकती है, ठीक है ना, ऐसे जरूरी नहीं नाइन्थ वाली ही निकले। तो अगर नाइन्थ वाली निकली है तो उसके पास में नौ ऑप्शन है, अगर टू वाली निकली है तो पीछे उसके पास में दो ऑप्शन है, तो कौन सा क्या तरीका लगाए। तो इसके अंदर देखो बच्चों अपन एक तरीका पढ़ते हैं, ठीक है ना। आ, इस तरीके से जब भी आपको करना हो तो आप क्या कर लो, तीन सिलेक्शन कर लो बस, टेन सी थ्री, ठीक है ना। ये दस जो नंबर है ना, इसमें से तीन नंबर को सिलेक्ट कर लो, कोई भी तीन सिलेक्ट कर लो, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल आपने सिलेक्ट कर लिया, एक तो पहला, एक चौथा और एक सातवां, ठीक है। तो इसका जो अरेंजमेंट होगा ना वो एक ही तरीके से होगा। ये तो क्या होगा, ये तो सी होगा, ये बी होगा और ये ए होगा। तो आपको करना क्या है, बस आपको सिंपल इन 10 में से तीन नंबर को सिलेक्ट कर लीजिए, यही बच्चों आपका आंसर होगा। तो दैट इज टेन सी थ्री, इसको कैलकुलेट कर लीजिए, यही आंसर है। टेन से टेन कट गया तो पीछे इसमें क्या बचा देखो, nine into eight divide by, नीचे भी आएगा three two one, three two one को लिखने की जरूरत नहीं है, हंड्रेड। सो थ्री से काट दीजिए तीन बार, दो से काट दीजिए चार बार, तो कितना आ जाएगा बारह, हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो पॉइंट वन टू, ये हो जाएगा बच्चों इसका आंसर कितना, point one two, four into three twelve, और उसको हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। ठीक है बच्चों, इसी के साथ देख लेते हैं आज के अपने इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन। देखिए इस क्वेश्चन में अपने को करना है क्या, ये भी आपका क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड ही है, आइए देख लेते हैं इसको भी। चलिए ए बी एंड सी, ठीक है ना, A B and C are try to hit a target simultaneously but independently, ठीक है ना, सभी इंडिपेंडेंटली हिट कर रहे हैं। The respective probabilities are hitting the target, ये ये प्रोबेबिलिटीज है उनको हिट करने की। The probability that the target is hit by A और B but not by C, इसका क्या मतलब हुआ देखो बच्चों, या तो ए हिट हिट कर सकता है, बी हिट ना करे, और सी तो करेगा ही नहीं, सिंपल सी बात है। एक चांस तो ये हो सकता है, या ऐसा हो सकता है कि बी हिट कर जाए, ए ना करे, और सी तो करना ही नहीं है, सी को तो करना ही नहीं आता इसीलिए, ठीक है ना, सी के द्वारा हिट नहीं हो रहा बट नॉट बाय सी। या ऐसा भी हो सकता है बच्चों ए और बी दोनों हिट कर जाए, ए और बी, ठीक है ना, इसका मतलब ये हो सकता है या ए करे या बी करे या दोनों भी कर जाए, ये भी हो जाए, तो ए और बी दोनों कर जाए और सी ना करे, तो ये तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती है। बस तीनों को कैलकुलेट कर लीजिए, ये आंसर है। ए की प्रोबेबिलिटी है तीन बटे चार, बी बार की प्रोबेबिलिटी एक बटा दो ही होगी, सी बार की प्रोबेबिलिटी होगी बच्चों तीन बटे आठ, प्लस ए बार होगा बच्चों एक बटे चार, बी की प्रोबेबिलिटी एक बटा दो, सी बार की प्रोबेबिलिटी तीन बटा एट, ए और बी तीन बटा चार, एक बटा दो और इसकी वैल्यू तीन बटा आठ। कितना है नीचे तो आठ चार दो, कितनी बार आ गया, चार दो नहीं आठ, आठ चौसठ, सिक्सटी फोर। ऊपर देखो कितना है, three into three nine plus यहाँ तो सिर्फ तीन और यहाँ पर फिर नाइन, सो नौ नौ अठारह प्लस तीन इक्कीस बटे चौसठ। और ये किसके बराबर दिया है बच्चों आपको, ये दिया गया है x बटे सिक्सटीन के बराबर, तो सिक्सटीन से कट जाएगा बच्चों चार बार, तो x का मान कितना आ जाएगा, x की वैल्यू आ जाएगी आपके पास में twenty one by four, four से डिवाइड कर दीजिए फाइव पॉइंट टू फाइव ये आ जाएगा। और आपको क्या करना है, then find the value of fractional part of x. तो इसका जो फ्रैक्शनल पार्ट एक्स है दैट इज 0.25। तो यही है बच्चों आपका आंसर। क्लियर है? तो और ये था आपके इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन। इसी के साथ आपका इसका सॉल्यूशन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you very much.